हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं tarot with krishna में आज Weekly horoscope यानी साप्ताहिक राशिफल, और आज कवर करूंगा 16 से लेकर के 22 जनवरी तक के सप्ताह को। दिन प्रतिदिन आपके लिए कैसा रहेगा, टैरो की क्या गाइडेंस है, यही मैं आपको आज बताने वाला हूं। हर एक राशि के लिए टाइम स्टैम्प्स को डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। अपनी राशि की रीडिंग पर डायरेक्टली पहुंचने के लिए आप टाइम स्टैम्प पर क्लिक कर दीजिए तो वीडियो फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा और आप डायरेक्टली अपनी राशि की रीडिंग पर पहुंच जाएंगे। मैं आप सभी को बता दूं कि ये जो राशिफल है ये चंद्र राशियों यानी मून साइन पर आधारित है। अगर आपको अपना मून साइन या चंद्र राशि नहीं पता है लेकिन आपके पास आपकी जन्म की डिटेल्स हैं, बर्थ डिटेल्स हैं, तो आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं। आपको आपका मून साइन बता दिया जाएगा। इसके लिए कोई भी फीस, कोई चार्ज नहीं लिया जाता, ये बिल्कुल फ्री सर्विस है। तो आप इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं इसके लिए। जो लोग मुझसे आज पहली बार जुड़े हैं उन सभी का मैं Astroguru चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को प्रेस करिए, क्योंकि जब आप बेल आइकन को प्रेस करते हैं तो नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर आनी शुरू हो जाती है। और मेरे रेगुलर व्यूवर्स और सब्सक्राइबर्स, आप सभी के सहयोग और प्यार के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। आगे बढ़ने से पहले आप सभी को बता दूं कि मैं एक प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर, एक प्रोफेशनल टैरो रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन पर यह नंबर जो आ रहा है इसके ऊपर आप संपर्क कर सकते हैं अगर आपको अपने लिए एक पर्सनल tarot reading सेशन चाहिए या आप अपनी कुंडली मुझे दिखाना चाहते हैं। ये व्हाट्सएप नंबर है, तो इस पर आपको कॉल नहीं करना है, इस पर मैसेज करिए। मैसेज के थ्रू सारी इन्फॉर्मेशन मेरी टीम मेंबर आपको प्रोवाइड करेगी और आपकी हेल्प करेगी मेरे साथ आपके सेशन को बुक करने में। तो चलिए आज की रीडिंग को शुरू करते हैं और आपकी राशियों में मिलते हैं। हेलो मेष राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मेष राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है ये काफ़ी अलग और बेहतर भी रहेगा। अगर आप किसी तरह की कल्पना करते हैं, किसी तरह की प्लानिंग करना चाहते हैं, किसी योजना को बनाना चाहते हैं तो उसके लिए ये दिन बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन ये दिन इस मामले में इस चीज़ के लिए अच्छा नहीं है कि आप सिर्फ हवाई किले बनाएं और कोई काम ना करें। तो अगर आप सचमुच ग्राउंड लेवल पर कुछ करना चाहते हैं तो उसमें यह दिन आपको सपोर्ट तो कर देगा, लेकिन आपको सचमुच में कुछ करना पड़ेगा। हालांकि आपके दिमाग में चलने वाली हर इमेजिनेशन पर इस दिन आपको भरोसा नहीं करना है, क्योंकि वो धोखा भी हो सकता है। इसलिए कुछ चीज़ों को टारगेट करिए, कुछ चीज़ों को प्लान करिए और उसी हिसाब से काम करिए। कोशिश करिए कि आप अपने डेली रूटीन में बने रहें। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करेगा। 17 जनवरी का दिन भाग्यशाली रहेगा। इस दिन किस्मत आपको सपोर्ट करने के लिए आ जाएगी, लेकिन इसके लिए आप एक प्रॉपर प्लान बनाकर चलेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। फॉर्चुनेटली कुछ ऐसा भी होगा जो कि दिन के कुछ हिस्सों में कुछ कुछ मामले आपके सपोर्ट, आपके फेवर में आपको मिलेंगे। तो आपको जब चीज़ें अपने फेवर में नज़र आएँ तो उस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर लेना है, पकड़ लेना है, छोड़ना बिल्कुल नहीं है। <clears throat> <clears throat> एजुकेशनल मामलों में ये दिन बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस आपको दे सकता है, बहुत अच्छा करके आपको मिल सकता है। इस दिन अगर आप सिर्फ अपने काम से मतलब रखते हैं और अपने काम को निश्चित समय पर निश्चित तरीके से करना चाहते हैं तो उसके लिए ये दिन बहुत ज़्यादा आपको सपोर्ट भी कर रहा है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में ये दिन बढ़िया है। अब लेते हैं 18 तारीख। 18 तारीख का जो दिन आपके लिए होगा मेष राशि, ये आपको एक दुविधाजनक स्थिति में पहुंचा तो सकता है, लेकिन आसानी से निकल भी जाएंगे अगर आप मोरल्स का साथ देते हैं। आपको नैतिकता का पालन करना है, किसी भी तरह से पक्षपात नहीं करना है। अपने मामले को प्रायोरिटी पर रख सकते हैं, लेकिन आपको जानबूझ करके स्वार्थी नहीं होना इस दिन, इस बात का ध्यान रखिए। इस दिन आप जितना शांत रहेंगे, धीर रहेंगे, गंभीर रहेंगे, या फिर गंभीर होने का मतलब वैसा नहीं कि हंसिए नहीं, हंस सकते हैं, गंभीरता मतलब अपने काम में गंभीरता। और साथ ही साथ में अगर आप अपने मन को एक तरीके से कुछ स्पेसिफिक मामले के लिए कंट्रोल कर सकते हैं कि आप जैसे कभी-कभी होता है ना, मन हमारा लालची हो जाता है, तो आपको लालच में नहीं आना है, बस अपने मन पर वहाँ कंट्रोल करना है। अगर ऐसा कर सकते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी फेवर करेगा, दिन बहुत बढ़िया रहेगा। इस दिन आप अपनी क्षमता से बेहतर प्रदर्शन करके दिखा सकते हैं या अपने लिए कुछ बेहतर हासिल भी कर सकते हैं। ये दिन भी रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 19 तारीख आपके जीवन में एक छोटे से परिवर्तन को दिखाता है, जो कुछ नए के शुरू करने का, नए के शुरू होने का इंडिकेशन जैसा है। तो कुछ नया आपके जीवन में 19 जनवरी से आ रहा है, एक तरीके से मानकर चलें ये सब कुछ फॉर्चुनेट और बढ़िया और आपके फेवर में है। लेकिन इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको अपने आप को थोड़ा एक्सपेंड करना होगा, अपनी लर्निंग को थोड़ा बढ़ाना होगा, चीज़ों को ऑब्जर्वेट करने और देखने के नज़रिए दोनों में परिवर्तन लाना होगा। थोड़ा मोड़ा परिवर्तन आप अपने में लाएं, थोड़ा ये सिचुएशन या कहें तो जीवन आपका परिवर्तित होगा और इससे ही बेहतर रिजल्ट आपको मिलेंगे। आपका कॉन्फिडेंस लेवल काफ़ी ऊपर जाएगा, बढ़ सकता है और इसका भी आपको बेहतर फ़ायदा मिलेगा। Relation, education, social image, business, job, इन सभी चीज़ों के लिए 19 तारीख बहुत बढ़िया दिन है। 20 तारीख भी एक परिवर्तन को दिखाता है, लेकिन यह परिवर्तन अपने आप नहीं होगा, ईश्वर आपके जीवन में डालेंगे। छोटी सी रीसेटिंग जो ईश्वर के द्वारा की जाएगी, जो आपकी बेहतरी के लिए है। तो 20 तारीख को जो भी होता है उसे ईश्वर की कृपा और अनुकंपा मानकर, उनका आदेश मान करके स्वीकार करें और साथ ही साथ आगे बढ़ने और अपने आप को और ज़्यादा सक्षमता के साथ इस्तेमाल होने के लिए भी स्वीकार करें। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णय एक चमत्कारिक रूप से ऐसा काम करेंगे जो भविष्य में चीज़ों के परिवर्तन का बायस बने। तो इन चीज़ों का ध्यान रखिएगा। हालांकि इस दिन आप नए काम को शुरू कर सकते हैं, लेकिन जिद में बिल्कुल भी नहीं आना है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 20 तारीख बढ़िया सपोर्ट दे रहा है। 21 तारीख आपके मन में दुविधाजनक स्थिति को लाएगा। आपके मन में, आपके माइंड में, बाकी दुनिया में कहीं नहीं होगी या ये आपके सराउंडिंग, आपके कार्यक्षेत्र में दुविधा नहीं होगी, लेकिन आपका मन खिन्न, उदास, डरा हुआ, भ्रमित, दिग्भ्रमित ऐसा रहेगा। तो इसकी वजह से आप नाराज रहेंगे, उदास रहेंगे, निराश और हताश भी हो सकते हैं। ये सब चीज़ें जान लीजिए आपके दिमाग में है, ग्राउंड लेवल पर ऐसा कुछ भी नहीं है। जब आप आगे बढ़ेंगे तो सफलता मिलेगी। ये दिन relation, education, social image, business, job, property, इन सभी मामलों में सफलता दिखाता तो है, लेकिन इस दिन आपके डर को भी दिखाता है जो बिना वजह का है। इस दिन आपका कोई काम लगभग 90% तक पूरा हो जाए इसकी संभावना बनी है, तो इस दिन को सही तरीके से अपने मन पर नियंत्रण करके इस्तेमाल करिए। 22 तारीख आपको कहता है कि दूसरों पर भरोसा करने में कंजूसी बरतिए, क्योंकि दूसरे लोग आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, धोखा भी दे सकते हैं। कुछ एक मामलों में आपको अपने ऊपर भी थोड़ा सा फोकस करने की ज़रूरत है, क्योंकि आप अपने दिमाग से, अपने माइंड से अगर हारते हैं तो आप एक ऐसी सिचुएशन में फंसेंगे जहां से निकलना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। इसलिए इस पर ध्यान दीजिए। कभी-कभी जो नहीं दिखता वो होता है, जो दिखता है वो नहीं होता है। तो इस तरह से चीज़ों को ऑब्जर्व करने की कोशिश करिए, एक्चुअली क्या मामला है ये समझने का प्रयास करेंगे तो इसका फ़र्क पड़ेगा और इससे आपको लाभ मिलेगा। इस दिन आप किसी नए काम को ना शुरू करें, दोस्तों के साथ थोड़ा सावधानी बरतें, रिलेशन में भी सावधानी बरतें। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट नहीं करता, लेकिन साथ ही साथ में आपको कहता है कि लीगल मामलों और बड़े लेन देन के मामलों को भी टाल करके रखिए। तो मेष राशि, ये था आपका राशिफल 16 से लेकर के 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो वृषभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। वृषभ राशि आपके लिए 16 जनवरी बढ़िया दिन नहीं रहेगा। दूसरों के मामलों में बिल्कुल इन्वॉल्व नहीं होना है और अपने मामले में दूसरों को नहीं आने देना है। भरोसा करने में थोड़ा सा पीछे हट जाइए। लोग जिन्होंने आपको पहले भी धोखा दिया है, परेशान किया है, उनके द्वारा फिर से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है, ध्यान रखिएगा। इस दिन आपका कोई काम औंधे मुँह गिर जाए, काम ना हो पाए, लोग आपकी खिंचाई करें या आपके विरुद्ध षड्यंत्र बने और आपको नुकसान पहुंचाने की भरसक कोशिश की जाए, ऐसा हो सकता है। लीगल मामलों को टाल दीजिए। इस दिन आप पैसों के बड़े लेन देन के मामलों को भी टाल देंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अपने सीक्रेट किसी से नहीं कहना है, ये बुरा दिन है। इस दिन को आपको बस निकल जाने देना है। तो अपने डेली रूटीन पर कायम रहिए और अपने मन की बात किसी से मत कहिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 16 तारीख अच्छा नहीं है, जबकि 17 तारीख रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करेगा। इस दिन आपके द्वारा लिए गए निर्णयों के दूरगामी परिणाम हो सकते हैं, इसलिए थोड़ा सा रुक कर डिसीजन लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। हालांकि इस दिन आप डिसीजन लेने में कच्चे नहीं रहेंगे और आप परिपक्वता के साथ निर्णय, बल्कि सही निर्णय लेंगे। इस दिन आपकी सोशल इमेज एक्सेप्टेंस और एडमायरनेस आपकी बढ़ेगी, लोग आपको सराहेंगे। आप अपने व्यापारिक मामलों या अपने प्रोफेशनल मामलों में काफ़ी तरक्की कर सकते हैं और अपने आप को आगे ले जा सकते हैं। इस दिन आप आपका जो एक ऑरा होगा वो बृहद रूप से बढ़ेगा, जिससे आपको बड़ी खुशी की भी प्राप्ति होगी। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में 17 तारीख सपोर्ट करता है। 18 तारीख बहुत बढ़िया दिन है क्योंकि इस दिन चीज़ें अच्छी दिख रही हैं आपके लिए। पारिवारिक मामले बढ़िया फेवर में, आप किसी समारोह में निमंत्रित किए जा सकते हैं। आ, किसी जान पहचान वाले या परिवार में किसी के विवाह की खबर भी मिल सकती है कि विवाह तय हो गया है, विवाह का निमंत्रण भी मिल सकता है। जॉब के और व्यापारिक मामलों में यह सफलता का द्योतक है, सफलता दिखाता है ये दिन। साथ ही साथ इस दिन आप अगर किसी स्पेसिफिक काम को हाथ में लेते हैं तो उसमें आने वाले समय में आपको सफलता मिल जाए, इसका भी ये सूचना दे रहा है। ये दिन बढ़िया, अच्छा, आपके फेवर में है। मित्रों की संख्या इत्यादि को बढ़ा सकता है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 18 तारीख कहता है कि आप अगर कुछ करने को तैयार हैं तो ये दिन पूरा सपोर्ट करेगा, और अगर कुछ नहीं करना चाहते हैं तो इस दिन का सपोर्ट नहीं मिल पाएगा। इसलिए आप जैसा अपने इस दिन को बनाना चाहते हैं वैसा ढालने की कोशिश करिए, चीज़ें वैसी ढलती चली जाएंगी, वैसी बनती चली जाएंगी। इस दिन आपको अपनी कार्य क्षमता पर और अपने ऊपर आत्मविश्वास या गर्व तो काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन आप दूसरों को इग्नोर करना पसंद करेंगे, जो आपके लिए बहुत बढ़िया है। इस दिन आप दूसरों के मामलों से खुद को जितना इग्नोरेंट रखते हैं उतना आपके खुद के मामले पर फोकस बनेगा और आप अपने फोकस से डिस्ट्रैक्ट नहीं होंगे। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में बढ़िया है। 20 तारीख रिलेशन, एजुकेशन में अच्छा, लेकिन सोशल इमेज के मामले में इसलिए नहीं अच्छा है क्योंकि इस दिन आपको प्रभावित करके अपने लिए इस्तेमाल किया जाना थोड़ा आसान रहेगा। तो इसका ध्यान रखिए, सावधान रहिए। जब दूसरों की बातें बड़ी अच्छी लगें और आप उन्हीं दूसरों के उन्हीं डिसीजंस पर काम करना चाहते हो तो भी ध्यान रखिएगा। ये दिन आपको कुछ सीखने के लिए प्रेरित करेगा। हालांकि आप समाज में अपनी प्रतिष्ठा तो चाहते हैं, लेकिन इसके बावजूद अगर आप सीखना शुरू करते हैं तो बहुत कुछ नया अचीव कर ले जाएंगे। इस दिन आपके द्वारा किए गए कार्यों की चारों ओर प्रशंसा भले ही ना हो, लेकिन आपको एक आत्मसंतुष्टि जरूर रहेगी। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 19 तारीख एक ऐसा दिन है जो आपकी सोशल इमेज को बढ़ाएगा, न सिर्फ समाज में बल्कि सोशल मीडिया पर भी आपकी प्रेजेंस अगर है तो उसमें थोड़ा सा आपको हेल्प और सपोर्ट कर देगा। इस दिन लोग आपको सराहेंगे, एडमायर करेंगे और लोगों के इस बिलीव से आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और आप भी लोगों को धन्यवाद जरूर देंगे। इस दिन आपके लिए चीज़ें बहुत अच्छी और फेवर में दिखती हैं। बस एक बात का आपको ध्यान रखना है कि अपने senior counterpart, senior counterpart मतलब आपसे एक लेवल ऊपर के व्यक्ति से थोड़ा सावधान रहना है। बाकी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 21 तारीख बढ़िया है। 20 तारीख आपके लिए पटाक्षेप का दिन होगा। आपका कोई काम पटाक्षेप मतलब पर्दा गिर जाना। <laughs> आपका कोई काम लगभग लगभग नहीं, आपका कोई काम पूरा हो जाए इस बात की पूरी संभावना है। किसी पुराने प्रोजेक्ट में आपको सक्सेस मिल जाए इसकी संभावना है। लोग आपको एडमायर तो करें लेकिन लोगों की रिस्पेक्ट आपको नहीं मिल पाएगी। एडमायर करना, लोग तारीफ तो कर देंगे, हाँ बहुत बढ़िया काम किया, लेकिन जो सम्मान दिखना चाहिए, कई बार मुंह से सम्मान दिखता है लेकिन दिल से सम्मान लोगों के अंदर है ये नज़र नहीं आता, तो वैसा ही मामला यहाँ होगा। आपको ये भी सोचना चाहिए इस दिन बाईस तारीख को कि अगर कुछ एक स्पेसिफिक मामले ऐसे हैं जो आपके कंसर्न नहीं थे लेकिन फिर भी आपकी जिम्मेदारी का हिस्सा है, तो उनको अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी बकेट से बाहर करिए, बाहर का रास्ता दिखाइए और इस चीज़ के लिए जो करना पड़े करिए। इस दिन आप अपने आप में ही मग्न रहना थोड़ा पसंद करेंगे तो कोई इसमें नुकसान नहीं है, क्योंकि ये दिन आपको फेवर और सपोर्ट करता है। तो ये रिलेशन, एजुकेशन और सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पर सपोर्ट बनाए हुए हैं। तो वृषभ राशि, यह था आपका राशिफल 16 से लेकर 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो मिथुन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मिथुन राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन रहेगा ये काफ़ी अच्छा रहने वाला है, क्योंकि धन की समस्याओं का समाधान दिखता है। पैसों के मामले, व्यापारिक मामले, आर्थिक मामले, जॉब के मामले, बिजनेस के मामले, इन सभी में यह दिन सफलता दिखाता है। अपने गोल्स पर निगाह रखिए, आपके जो प्लान्स हैं उस पर आप एज इट इज़ बने रहिए, इधर उधर नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। वैसे ये दिन खर्चेलू भी हो सकता है, जब परिवार के ऊपर या जैसे कहते हैं ना वो लग्जरियस प्रोडक्ट्स के ऊपर पैसे खर्च हो सकते हैं फालतू में, लेकिन उसके बावजूद ये दिन अच्छा है। परिवार के साथ आपका सपोर्ट, प्यार बना रहेगा। फैमिली में जो आपके ओल्ड एज पीपल हैं उनकी हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों पर यह दिन सपोर्ट करता है। सत्रह तारीख आपको कहता है छोटे मोटे रिस्क ले सकते हैं, क्योंकि ईश्वर की कृपा भी आप पर है और आपका कॉन्फिडेंस भी आपके साथ में है। लेकिन एक छोटी सी चीज़ का ध्यान रखना है, वो ये कि अगर आपके मामले में कोई भी आपको गाइड करता है, कोई भी छोटा बच्चा, बूढ़ा, कोई भी पड़ोसी, परिवार का कोई भी, सुननी है बात को, मानना है या नहीं मानना है, उसकी बात को सुनने के बाद एक ऑब्जर्वेशन करके तब डिसाइड करना है कि बात को माना जाए या ना माना जाए। सुनने में बुराई नहीं है। इस दिन आप अगर इस दिन थोड़ा ना भरोसा करने में सावधान रहिएगा, क्योंकि आपका भरोसा थोड़ा प्योरिटी में हो सकता है। जब होगा तो पूरा हो जाएगा और उसका लोग फायदा भी उठा सकते हैं, तो इसलिए होशियार रहिएगा। इमोशनल होकर ना निर्णय लेना है, ना कोई प्रॉमिस करना है। इस दिन ये जो सत्रह तारीख है ये आपके लिए अच्छा है। अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं तो अच्छा है, अगर आप छोटे रिस्क लेकर आगे बढ़ना चाहते हैं तो और अच्छा है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन दोनों मामलों पर ठीक है, बस सोशल इमेज के मामले पर आपको खुद सावधान रहना पड़ेगा।
18 तारीख काफ़ी अलग प्रकार का दिन होगा। रुके हुए काम पूरे होने की संभावना दिखती है। ईश्वर का सहयोग आपको मिल जाए इसकी संभावना दिखती है। अननोन लोगों का सहयोग आपको मिल जाए इसकी भी संभावना दिखती है। ये दिन ऐसा है जो आपके आपके मन में हार न मानने वाली टेंडेंसी को लेकर के आएगा। आप एक नई योजना बनाना चाहते हैं तो उसके लिए दिन बहुत अच्छा है। किसी नए काम को शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए भी दिन बहुत अच्छा है। रिलेशन के मामले में थोड़ा सा आपको तकरीबन समझ लीजिए कि 80% तक का सपोर्ट ये दे रहा है। बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज इन दोनों मामलों में ये दिन पूरा सपोर्ट बनाए हुए है। अब लेते हैं 19 तारीख। 19 जनवरी के दिन आपके मन में एक छोटा भटकाव आ सकता है जो आपको आपके टारगेट से इतर कर दे, अलग कर दे। लेकिन ये भटकाव सिर्फ उसी समय आएगा जब आप लालच में आ जाएं। अदरवाइज आप अपने लक्ष्य पर अगर केंद्रित हैं, फोकस्ड हैं, तो ये भटकाव नहीं आएगा। भटकाव अगर आता है तो आपको असुविधा होगी, अपने टारगेट को अचीव करने में प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ेगा। अगर आप भटकाव नहीं लेते, अपने पुराने टारगेट पर बने रहते हैं, तो उसे अचीव करने में कोई समस्या नहीं आएगी, क्योंकि आपका मोटिवेशन और कॉन्फिडेंस जो इनबिल्ट है वो आपको हेल्प करता रहेगा। इस दिन किसी नई योजना का आपके मस्तिष्क में आना संभव है और वो कोई परेशानी की बात नहीं है, उसे आने दीजिए। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज इन तीनों मामलों पर सपोर्ट करेगा। 20 तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जो आपको प्रशिक्षु यानी कि कुछ सीखने वाले व्यक्ति के रूप में कन्वर्ट करेगा। तो लर्निंग करिए, सीखने की और समझने की कोशिश करिए। कुछ करके दिखा करके साबित करने की कोशिश करना इस दिन सबसे बड़ी गलती होगी, वो नहीं करना है। लोगों को प्लीज़ करके, लोगों को खुश करके अपना काम निकलवाना भी इस दिन पॉसिबल नहीं होगा, क्योंकि लोग आपको खुश करके अपना काम निकलवा लें ये पॉसिबल जरूर होगा। तो आप लोगों के मैनिपुलेशन से बचिए, हालांकि आप किसी को भी मैनिपुलेट इस दिन नहीं कर पाएंगे। कोई जैसे मान लीजिए कि इस दिन आपने कोई काम ठाना था कि आज करना है 20 तारीख को, तो वो काम आपका डिले हो जाए, टल जाए, इसकी संभावना दिखती है। लेकिन ये टेम्परेरी डिले है, परमानेंट नहीं है, इसलिए परेशान नहीं होना है। इस दिन आप अपने हेल्थ का, अपने सोशल रिस्पेक्ट का और अपनी फीलिंग्स का ध्यान रखें, ये ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे रिलेशन, एजुकेशन में ये दिन अच्छा, लेकिन सोशल इमेज में ये दिन बढ़िया नहीं है। 21 तारीख द्विपक्षीय मामलों में चीज़ों को आपके पक्ष में लाता है, जो सिचुएशन को इस तरह से मोड़ेगा जो आपके फेवर में आएंगी। रिलेशन के मामले, दोस्तों के मामले, व्यापारिक साझेदारों के या पार्टनर्स के मामले इस दिन अच्छे साबित हो सकते हैं और वन टू वन रिलेशनशिप आपका किसी के साथ बहुत बढ़िया तरीके से आपको परफॉर्म करके बढ़िया रिजल्ट दे सकता है।
ये दिन ऐसा है जो व्यक्तिगत और रिलेशनशिप के मामलों में सेलिब्रेशन की स्थिति को उत्पन्न करता है, तो इमोशनल फैक्टर भी आपका इस दिन बढ़ेगा। इमोशनल होकर किसी को कुछ प्रॉमिस नहीं करना है, बस ये याद रखिएगा। बाकी टू वे सिचुएशंस आपके फेवर में हैं, कुछ करना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं तो उसके लिए ये दिन बढ़िया है। कुछ नए काम को शुरू करने के लिए भी 21 तारीख अच्छा है। 22 तारीख की बात करते हैं। ये दिन आपको आर्थिक प्रगति दिखाएगा और आर्थिक मामलों में आप अपने विवेक, अपनी बुद्धि से जो निर्णय लेकर के आगे बढ़ेंगे उन निर्णयों का आपको बेहतर बेनिफिट मिले फ्यूचर में, इसकी पॉसिबिलिटीज़ दिखती हैं। इस दिन आप इन्वेस्टमेंट करके उन पर लाभ प्राप्त कर सकते हैं। पास्ट के इन्वेस्टमेंट्स पर भी इस दिन प्रॉफिट गेन कर सकते हैं। अगर कुछ एक ऐसे मामले हैं जहां आप सिर्फ अपने आप को शांत प्रिय तरीके से ऑपरेट करना चाहते हैं तो उसमें भी ये दिन सपोर्ट करेगा। ये दिन आर्थिक प्रगति, व्यापारिक प्रगति, जॉब के मामले में एक इस्टेब्लिशमेंट या एक नई तरह की रिस्पेक्ट का गेन होना दिखाता है। जबकि पारिवारिक मामलों में आपके जीवन में चीज़ें पक्ष में दिखती हैं, तो रिलेशनशिप, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में 22 तारीख सपोर्ट कर रहा है। मिथुन राशि, ये था आपका राशिफल 16 से लेकर के 22 जनवरी तक। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कर्क राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कर्क राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है अच्छा रहेगा। ये किन किन मामलों में अच्छा है वो समझिए। आर्थिक मामलों में अच्छा है, व्यापारिक मामलों में अच्छा है, निर्णय लेने के लिए अच्छा है, टारगेट बनाने के लिए, टारगेट अचीव करने के लिए अच्छा है, किसी यात्रा के लिए अच्छा है, रिलेशनशिप को और इम्प्रूव करना चाहते हैं तो उसके लिए अच्छा है। ये दिन आपके लिए इस प्रकार का है, जब आप अगर ठानते हैं तो वो हो जाएगा या वो कर लें, इसकी पॉसिबिलिटी बनेगी। ये दिन सिर्फ इस मामले में बुरा है कि आप अगर दूसरे का नुकसान करके अपना फायदा उठाना चाहते हैं तो बहुत बुरा है, फिर ये आपको बहुत बुरा रिवर्स फायर देगा, वो आपके लिए बड़ी मुश्किल क्रिएट कर देगा। वैसे रिलेशन के मामले में दिन अच्छा तो है, लेकिन इस दिन <clears throat> अपने व्यक्तिगत रिलेशनशिप में आपकी होप ज़्यादा होगी तो वो थोड़ी समस्या करेगी। अदरवाइज चीज़ें अच्छी हैं, आपको एक सुखद समाचार भी प्राप्त हो सकता है, एक यात्रा पर भी जा सकते हैं। बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज दोनों मामलों में ये दिन बढ़िया रहेगा। 17 तारीख आपके लिए टू वे सिचुएशंस को आपके फेवर में रखता है, जहां साइमल्टेनियसली दो चीज़ों को एक साथ आप मैनेज कर पाएंगे और इसके साथ ही आप एक शांति भी फील करेंगे। ऐसा नहीं है कि आपका मन बहुत उद्वेलित रहेगा <clears throat> या आप अपने मन में बहुत ज़्यादा परेशानी फील करेंगे। इस दिन आप अगर तीसरे मामले को हाथ में ना लें या दो मामले में से एक जब तक क्लोज ना हो जाए तब तक अगले मामले को हाथ में ना लें तो अच्छा रहेगा। अच्छा, वो चीज़ें जो आपके हाथ से जा चुकी जिसको कहते हैं ना कि समय निकल गया, तो जो निकल गया वो निकल गया, अब उस पर ना पछताना है, ना रोना है, ना उसके बारे में चिंता करनी है। जो वर्तमान है ये बेहतर है और चीज़ों को साध लेगा। इस दिन आप अपने बिजनेस पार्टनर को अपनी बात समझाने में सफल हो जाएंगे। रिलेशनशिप में भी इंप्रूवमेंट दिखती है। सोशल इमेज और एजुकेशन के मामले में अगर आप कुछ स्पेसिफिक अचीव करना चाहते हैं तो वो हो जाएगा। 18 तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जो इकोनॉमिकल मामलों में डेवलपमेंट दिखाता है, फाइनेंशियल गेन दिखाता है, इन्वेस्टमेंट में सफलता दिखाता है। लेकिन ये सब चीज़ें आपको तब मिलेंगी जब आप अपने बुद्धि विवेक से निर्णय लेंगे, ना कि दूसरों के दिमाग से चलना। अदरवाइज में इनके अलावा जो चीज़ें हैं उसमें ये आपके मन की जब बात को बताता है ये दिन, तो कहता है कि आपका जो मन होगा वो कुछ मामलों में व्यथित हो सकता है कि यहाँ क्या करें, ना करें, ये करें कि वो करें, ऐसा करें या क्या करें। इस पूरे घटनाक्रम को जो आपके दिमाग में चलेगा शांत हो जाना है और पहले मान लेना है कि मेरे पास कोई आइडिया नहीं है कि मैं क्या करूं। फिर सिचुएशन को मन में ऑब्जर्वेट करके आपको थर्ड पर्सन की तरह सोचना है कि इस मामले पर किसी को सलाह देनी होती तो आप क्या देते, और तब आपको सही रास्ता मिल भी जाएगा। वैसे ये दिन नए काम को शुरू करने और अपने काम में इन्वॉल्व रहने, वर्कोहोलिक होने के लिए बहुत बढ़िया है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में बुरा नहीं है, काफ़ी अच्छा है। अब बात करते हैं 19 तारीख की। आपके मन में एक अजीब सा आंदोलन रहेगा। आंदोलन मतलब चीज़ें उठापटक में चलनी, आंदोलन मतलब up down up down up down, पता नहीं क्या क्या चलता रहेगा, आंदोलित हो जाएगा। आंदोलन वो नहीं होता वो जो धरना प्रदर्शन करते हैं, वो भी आंदोलन ही होता है एक तरह से। <laughs> ठीक है। <clears throat> आंदोलन का मतलब एक ऐसी चीज जो नॉर्मल से थोड़ी हट करके चल रही है, डिफरेंट हो गई, वो होगा। अब ये जो डिफ्रेंसिएशन आपके माइंड में होगा, ये अब जब डिफ्रेंसिएशन होगा तो निगेटिव भी होगा और पॉजिटिव भी होगा, लेकिन एक ह्यूमन साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग जैसा कि नॉर्मली होता है, हम निगेटिव चीज़ को कैच करके उसके साथ जल्दी कनेक्ट होते हैं, पॉजिटिव चीज़ के साथ कनेक्ट नहीं होते। इस वजह से निगेटिविटी अट्रैक्ट हो जाएगी और आप निगेटिव चीज़ों में इन्वॉल्व हो जाएंगे। लेकिन सचमुच में निगेटिविटी आपके जीवन में नहीं है। ये दिन relation, education, social image, business, job सभी में सपोर्ट करता है, लेकिन आपका मन हर चीज़ में अपोज करता रहेगा पूरे दिन भर। आप अपने मन को साइड में रखकर बस अपने काम में आगे बढ़िए, सफलता मिल जाएगी। अगर आप अपने मन की वजह से डर जाते हैं तो सफलता नहीं मिलेगी। 20 तारीख दूसरों पर एक पैसे का भरोसा नहीं करने को संकेत देता है। कहता कि अपने काम खुद करिए, दूसरों पर रिलाय मत करिए। अगर एक गिलास पानी उठ के लेना है ऑफिस में तो कोशिश करिए खुद जाकर ले आइए। चाय लेकर आनी है, कॉफ़ी लेकर आना है तो खुद जाकर ले आइए ऑफिस में। इस दिन किसी को कहिए मत, क्योंकि उनको अगर आप कोई काम देते हैं तो वो जो काम है आपका पूरा काम बिगड़ जाए या उसकी वजह से कोई नुकसान हो जाए, इसकी संभावना है। अब अगर आप ऑफिस में बॉस हैं तो क्या करेंगे?
अब आप कहेंगे भैया टीम तो मैं ही मैनेज कर रही हूँ, अब मैं सबको काम ना दूं तो क्या होगा? लोगों को बोलिए कि भैया तुम्हारा काम तुम्हें पता है, आज का अपना काम करना, आज मैं बहुत बिजी हूँ, डिस्टर्ब मत करना। खत्म मामला हो गया। आज किसी ने, आप काम करो या सारा दिन लैपटॉप पर बैठकर फेसबुक चलाओ, केबिन में बैठ करके, ठीक है। लोगों को अपने पास थोड़ा सा इंटरफियर कम करने दो। लोगों का इंटरेक्शन, इंटरफेरेशन आपके साथ जितना कम होगा, आपको समस्याओं का सामना उतना कम करना पड़ेगा। और जहां मामला फंसता है, अगर ये मामला ऐसा है जो होलसोल आपका है अकेले का, तब तो आपको अकेले ही निपटाना पड़ेगा, कोई चारा नहीं। लेकिन अगर ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें दूसरे भी इन्वॉल्व हैं, तो उनकी ओपिनियंस को लीजिए, उनकी ओपिनियंस को लीजिए या उनसे कहिए कि आप इस मामले को आज हैंडल करिए और मुझे इस पूरे सिचुएशन से बाहर बैठा दीजिए। आज नहीं, हटिए, इस दिन को निकल जाने दीजिए, अपने डेली रूटीन को करिए और ख़त्म करिए मामले को। बड़े लेन देन, लोगों के साथ जो डीलिंग होती है, जैसे आप अगर ईमेल वगैरह लिख रहे हैं तो उसमें थोड़ा होशियार रहें, कुछ गलत चीज़ें जा सकती हैं, या फाइल वाइल अटैच कर रहे हैं तो उसमें थोड़ा होशियार रहें। इनके अलावा आप पैसों के लेन देन में भी, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में भी थोड़ा होशियार रहेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये दिन बढ़िया नहीं है 20 तारीख, और आपको सपोर्ट बिल्कुल भी नहीं कर रहा किसी भी मामले में। 21 तारीख चीज़ों को वापस बाई बैक कर देगा। जब आप अपने अंदर एक एनर्जी फील करेंगे, और एनर्जी ही नहीं, लास्ट डे का जो लैक ऑफ एनर्जी था वो भरा हुआ पाएंगे, तो नई चीज़ों को करने के लिए ऊर्जा भी रहेगी, मोटिवेशन भी रहेगा, डेडिकेशन भी रहेगा, और सामने पूरा ओपन ग्राउंड भी रहेगा कि अब आप क्या कर सकते हैं, और वो चीज़ें करिए। इनके अलावा ईश्वर का सपोर्ट या कहें तो डिवाइन गाइडेंस आपको ऑटोमेटिकली मिलेगी, लेकिन वो तब मिलेगी जब आप काम में इन्वॉल्व होंगे। आप पहले डिवाइन गाइडेंस चाहें और फिर काम में जाएं तो नहीं होगा, आप आगे बढ़ जाइए। नए काम को शुरू करने के लिए सुपर्ब, बहुत बढ़िया दिन है ये। और 21 तारीख एक ऐसा दिन है जब आप अपने आप को जिस तरीके से आगे ले जाना चाहेंगे वो संभव है, लेकिन ओवर कॉन्फिडेंट नहीं होना। जहां बिल्कुल पता है कि भाई ये 20 फीट की खाई हम नहीं जंप कर सकते, ये तो पता है ना, 4 फीट 5 फीट कूद सकते हैं, लेकिन 10 फीट और 15 फीट और 20 फीट नहीं कूद सकते। अब उसको जंप करना तो फिर ओवर कॉन्फिडेंस हो गया, वहां पर तो फिर गिरोगे ही, दांत टूटेंगे, तो वो मत करना आप, इतना ध्यान रखना। बाकी relation, education, social image, business, job, property, इन सभी में ये दिन सपोर्ट करता है। 22 तारीख टू वे सिचुएशंस आपके फेवर में नहीं रखता, तो उस उस परिप्रेक्ष्य में, उस सेंस में ये दिन आपको सपोर्ट नहीं कर रहा। अब इस दिन को अपने सपोर्ट में कैसे लाएं? ये दिन आपको सोशल इमेज में, एजुकेशन में, रिलेशन में, बिजनेस में, जॉब में कहीं सपोर्ट नहीं कर रहा, बुरा दिन है। अब इस दिन को अपने फेवर में लाना है, कैसे लेकर आएंगे? सिर्फ अपने काम से काम रखिए। मी फर्स्ट, मेरा क्या फायदा है ये पूछिए अपने आप से। दुविधा में फंस गए, समझ में नहीं आ रहा ये करें कि वो करें, सोचिए मेरा फायदा किसमें है। दुनिया गई भाड़ में। <laughs> अपने लिए अगर काम करेंगे तो आपके मुसीबत में फंसने के चांसेस कम होंगे। लेकिन जब आप अपने लिए करें तो बस अपने लिए करें। अब इसलिए ना करें कि मैं ये करूं, सक्सेस होऊं और दुनिया को दिखाऊं कि देखो मैंने जीत लिया। नहीं नहीं नहीं, फिर गड़बड़ हो गया ना, क्योंकि दुनिया इन्वॉल्व हो गई, क्योंकि जीत कर दुनिया को दिखाना था। दो लोग आ गए, दो नहीं एक। अगर वन वे चलते हैं तो सक्सीड हो जाएंगे, और अगर टू वे सिचुएशंस के साथ या मल्टीपल वे सिचुएशंस के साथ इन्वॉल्व हुए तो फेलियर आ जाएगा। ये दिन बता दिया है, बढ़िया नहीं है। तो कर्क राशि, ये था आपका राशिफल 16 से 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो सिंह राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। सिंह राशि, आपके लिए 16 जनवरी का दिन एक सुखद और मनोरंजक यात्रा को ला सकता है। सडन प्लान भी बन सकता है, इसकी पॉसिबिलिटी भी है। एक गुड न्यूज़ मिल जाए कहीं दूर से आपको, इसकी पॉसिबिलिटी है। किसी ऐसे पर्सन से जिससे बड़े लंबे समय से आपकी मुलाकात नहीं हुई है, उससे मिलना हो या उसका कोई मैसेज आपको मिल जाए, इसकी पॉसिबिलिटी भी बनी है। आपको इस दिन नए काम शुरू करने के लिए बिल्कुल बढ़िया दिन है, अच्छा रहेगा, कर सकते हैं। और अगर किसी टारगेट को अचीव करना चाहते हैं तो आप उसे अचीव करने के लिए साम दाम दंड भेद, जिसको कहते हैं ना, कोई भी तरीका अपनाएं उसको कर सकते हैं। बस एक सावधानी रखें। सावधानी यह है कि आपकी जो सोशल इमेज है, समाज में जो आपकी इमेज है, वो डैमेज बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। बस इतना सा ध्यान रखना है। बाकी इस दिन आप जिस काम को हाथ में लेंगे उसमें, या जिस काम में आप अपने आप को संलग्न करते हैं उसमें तेजी के साथ आप आगे बढ़ें, इसकी पॉसिबिलिटी दिखती है। तो ये दिन रिलेशन, एजुकेशन दोनों मामलों में बढ़िया है, लेकिन सोशल इमेज के मामला आपके हाथ में रहेगा, सतर्कता से उस पर काम करना है। 17 जनवरी का जो दिन है ये और बढ़िया रहेगा, 16 तारीख से बेटर रहेगा। इस दिन आप अपने भविष्य की योजना बना सकते हैं, एक। दूसरा, इकोनॉमिकल ग्रोथ दिखती है। तीसरा, इस दिन इन्वेस्टमेंट्स पर बेनिफिट मिलेगा। चौथा, इस दिन आप अपनी कैरियर ग्रोथ के लिए अगर कुछ काम करते हैं, प्लान करते हैं, तो उसमें सफलता आपको मिलेगी। ये ऐसा दिन होगा जब फॉर्चुनेटली चीज़ें आपके फेवर में आएँ, आपको उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करना चाहिए, उनका फ़ायदा उठा लेना चाहिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट करता है।
18 तारीख 16 तारीख के रिप्लिका होगा, लेकिन 16 तारीख की जो वार्निंग मैंने दी थी कि अपने काम, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए सोशल इमेज का ध्यान रखना है, वो इस दिन नहीं रखना है। आपकी सोशल इमेज ऑटोमेटिकली डैमेज इस दिन नहीं होगी। आप किसी का नुकसान करके अपना फ़ायदा करते हैं तो भी ये एक ऑटो प्रोटेक्शन आपके साथ चलेगा। अब मैंने ये बता दिया तो इसका ये मतलब नहीं है कि जानबूझ के टारगेट बनाकर किसी का नुकसान कर दें, <laughs> वो नहीं करिएगा। वो नुकसान इस तरह से, देखिए मैं इसको क्लियर कर देता हूं, नहीं तो कंफ्यूज होंगे। अगर आप अपने लक्ष्य को हासिल करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं, साम दाम दंड भेद कोई भी तरीका लगा रहे हैं और उस तरीके को लगाकर अपने टारगेट को अचीव करने में बाई चांस बिना इंटेंशन किसी का नुकसान हो जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपको उसका बैकफायर नुकसान नहीं होगा, उसका रिवर्ट नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप किसी का नुकसान ही इसलिए कर रहे हैं ताकि आपको फायदा हो तो आपको फिर उसका फायदा नहीं मिलने वाला, इसको ध्यान रखिएगा। इस दिन भी एक यात्रा का संयोग बन रहा है, लेकिन ये अबूझ होगी, अनमने मन से, बिना मन के यात्रा, अरे यार अब यहाँ मेरे को जाना पड़ेगा, ऐसे वाली सिचुएशन में फंस सकते हैं। इस दिन भी एक समाचार मिल सकता है, लेकिन ये जो समाचार होगा ये बहुत सडन समाचार होगा, सडन न्यूज़ होगी, जो आपको कुछ मतलब कोई बुरी खबर तो नहीं होगी, लेकिन कुछ एक मामलों में शॉक्ड कर दे, इसकी पॉसिबिलिटी बनती है। ये दिन रिलेशन के मामले में मुसीबत क्रिएट कर सकता है अगर आप अपने पार्टनर को मैनेज करने की कोशिश करते हैं, न्यूट्रल रहिएगा। बाकी एजुकेशन और, और सोशल इमेज, इन दोनों के लिए दिन बढ़िया है। अब है 19 तारीख, बहुत बढ़िया है, सेलिब्रेशन का दिन है, दोस्तों के साथ, परिवार के साथ, अपने जान पहचान, सगे संबंधियों, ऑफिस कलीग्स के साथ में अच्छा दिन बिताएंगे। इस दिन आपके आसपास सानिध्य में जो लोग आते हैं उनको भी काफ़ी अच्छा लगेगा, खुश रहेंगे और ये दिन बिल्कुल आपके फेवर में है। आनंदपूर्वक इस दिन को बिताइए, इमोशनल होकर के किसी निर्णय को मत लीजिए, एक्चुअली डिसीजन ही इस दिन टाल कर रखिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 20 तारीख एक ऐसा दिन है जब आप अपने से ज़्यादा दूसरों की परवाह करने की कोशिश करेंगे और इसी कोशिश को आपको बंद करना है। अगर आप दूसरों की परवाह बंद नहीं करते तो आपका अपना मामला पेंडिंग और दूसरों का मामला होता चला जाएगा और अपने मामले की जो पेंडेंसी है वो आपको पेनलाइज कर देगी, परेशान कर देगी। तो इतना खाली ध्यान रखना है, बाकी ये दिन बुरा नहीं है, ठीक है। ये दिन रिलेशन में, एजुकेशन में, सोशल इमेज तीनों मामलों में सही है। 21 तारीख ऐसा दिन होगा जो आपके अंदर एक ज्वार, ज्वार का मतलब एक पुश, एक धक्का अंदर से ले आएगा, जो आप अपने आप में सक्सेसफुल होने के लिए चाहते हैं। आप, आप कोशिश करेंगे, आप ऐसा प्रिटेंड करेंगे, ऐसा दिखावा करने की कोशिश करेंगे, ऐसा झूठ मूठ का दिखावा करने की कोशिश कर सकते हैं किसी स्पेसिफिक मामले की में कि फला मामले में हम सक्सेसफुल हो गए हैं, लेकिन एक्चुअली सक्सेस अभी नहीं आई है। तो बहुत छटपटाहट आपकी दिखती है।
अपने आप को इसी छटपटाहट में शांत रखना है, दूसरों को नजर ना आए कि क्या चल रहा है भीतर। भीतर का एक ज्वार, ज्वार मतलब एक उफान, वो एकदम दिखना नहीं चाहिए, एकदम शांत बने रहिए, प्रिटेंड कराइए कि हाँ कुछ नहीं चल रहा, आडंबर करिए। इस दिन दूसरों की बात बिल्कुल माननी नहीं है, एक परसेंट नहीं माननी, इसको याद रखिएगा। आपका काम हो ना हो, सक्सीड हो ना हो, दूसरों की बात मानेंगे तो फेलियर से ज़्यादा मुसीबत में फंसेंगे। ये फेलियर भी अच्छा है और एक्चुअली ये फेलियर ही नहीं है, यहाँ पर बस मामला टला हुआ है, चीज़ें पोस्टपोन हो जाएंगी और ये पोस्टपोनमेंट टेम्परेरी है, परमानेंट नहीं है। तो इस पोस्टपोनमेंट को आपको ले लेना चाहिए, बजाय दूसरों के मामलों को, दूसरों की बातों को मानकर अपने काम खराब करके अपनी इमेज को डैमेज करने के। ये दिन रिलेशन एजुकेशन में अच्छा रहेगा क्योंकि आप सीखना चाहते हैं तो ये दिन सपोर्ट करेगा, लेकिन सोशल इमेज में बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता, एक पैसे का सपोर्ट नहीं करता। 22 तारीख कहता है कि नए काम शुरू करने के लिए बहुत बढ़िया दिन है। इस दिन आप अपनी किसी नई योजना को एग्जीक्यूट कर सकते हैं, इस पर काम कर सकते हैं और अपनी योजना पर आप काम करके सक्सेसफुल हो सकते हैं। मल्टीपल चीज़ें इस दिन आसानी से आपसे मैनेज हो जाएंगी। इस दिन अगर आप कोशिश करेंगे तो कुछ ऐसी चीज़ों पर भी आप अपना नियंत्रण स्थापित कर सकते हैं जो अभी आपके कंट्रोल से बाहर हैं। अगर किसी स्पेसिफिक मामले पर आप थोड़ा सा परेशान थे, नियंत्रण स्थापित नहीं कर पा रहे थे या उसमें मैनेजमेंट थोड़ा मिस आउट हो रहा था, तो वो मैनेजमेंट इस दिन पूरा हो सकता है। हालांकि ये दिन ऐसा भी है जिस दिन आप इमोशनल भी रहेंगे और आपके इमोशनल होने की वजह से अगर आप इमोशनल होते हैं अपने काम में तो उसमें थोड़ा प्रॉब्लम्स आ सकती है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये दिन relation, education, social image, job, business, इन सभी में पूरा सपोर्ट और सहयोग कर रहा है। तो सिंह राशि, ये था आपका राशिफल 16 से 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो कन्या राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कन्या राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है ये स्पिरिचुअल मामलों में ग्रोथ देगा, सफलता देगा, लेकिन आपके मेटेरियलिस्टिक मामलों में ये दिन आपको फेवर नहीं करता है। तो जो मेटेरियलिस्टिक मामले हैं, भौतिक जगत के मामले हैं, उसमें आप बस अपने डेली रूटीन्स पर काम करिए, फॉलो करिए और उतना ही आपके लिए ठीक है। जो चीज़ें इस दिन डिले हो रही हैं, पॉज हो रही हैं, वे सभी टेम्परेरी हैं, बाद में हो जाएंगे, कोई काम रुकेगा नहीं, फ्यूचर में हो जाएगा। इस दिन आप थोड़ा ईश्वर भक्ति और भगवान में अपने मन को लगाएं, ये आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, ये सब मेटेरियलिस्टिक मामले इसमें सपोर्ट नहीं करता।
सत्रह तारीख आपके लिए ऐसा है जो ट्रायंगुलर सिचुएशंस में आपको फेवर नहीं करेगा। अगर कुछ मामले ऐसे हैं जिसमें आप जानबूझकर गलत होने के बावजूद अपने आप को बचाना और छिपाना चाहते हैं, उसमें आपके फंसने के चांसेस हैं, तो आपको सावधान रहना चाहिए। अगर आप एक एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं जिसका जिसका पता आपके स्पाउस को नहीं है, तो इस दिन मिलना जुलना, फ़ोन पर बातचीत करना सब टाल दीजिए, आपके पकड़े जाने फंसने के चांसेस हैं, याद रखिएगा। ये दिन ऐसा है, अगर आपको अपने साथी पर डाउट है तो आपको अपने डाउट को प्रकट नहीं करना चाहिए, क्योंकि मेजर पॉसिबिलिटी है कि ये आपका बस डाउट डाउट हो और आज ही आप अपने डाउट को प्रकट करके, मतलब ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर से अलग चीज़ बता रहा हूँ, अगर आपको अपने साथी पर डाउट है तो आज अपने डाउट को एक्सपोज मत करिए, प्रकट मत करिए, क्योंकि ये आपके रिलेशन को डिस्टर्ब कर सकता है। तो इसमें थोड़ा और सच्चाई का पता लगने का वेट करिए। बाकी आप अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ में या अपने रिलेशन में किसी प्रकार के आर्गुमेंट को जीत आज नहीं पाएंगे, इसलिए चीज़ों को पोस्टपोन कर दीजिए, डिसीजन को पोस्टपोन कर दीजिए या अपनी ओपिनियन को पोस्टपोन कर दीजिए। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इनमें से रिलेशन के मामले में तो ये दिन एकदम सपोर्ट नहीं करता। एजुकेशनल मामलों में ये दिन तीस प्रतिशत सपोर्ट करता है और सोशल इमेज के मामलों में ये दिन पैंतालीस प्रतिशत तक सपोर्ट बनाए हुए हैं। अठारह तारीख एक ऐसा दिन होगा जो आपको आगे बढ़ने में सपोर्ट करेगा। आप अपने लक्ष्य को निर्धारित अगर नहीं कर पा रहे थे तो कर ले जाएंगे, कर लिया है तो उस पर काम शुरू करके आगे बढ़ पाएंगे। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजंस दूसरों को भी पसंद आए, इसकी पॉसिबिलिटी है। लोग आपको एडमायर करेंगे और अप्रिशिएट करेंगे। ये दिन relation, social image, education, job, business सभी चीज़ों के लिए बढ़िया रहेगा। उन्नीस तारीख आपके व्यक्तित्व में निखार भी ला सकता है और ह्रास भी। अब निखार में आपका दृढ़ व्यक्तित्व नजर आएगा, ह्रास में अगर आप जिद करते हैं किसी चीज़ में तो आपकी इमेज डाउन होगी। तो बस अपने आप को जिद में लेकर के नहीं आना है। इस दिन आप जिन चीज़ों को, जिन कामों को हाथ में लेंगे उसमें आप सफलतापूर्वक अच्छा प्रदर्शन करके सक्सीड होकर के आगे बढ़ जाएं, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन रिलेशन के मामले में आप चीज़ों को अपने कंट्रोल में चाहेंगे, इसलिए थोड़ा सा सपोर्ट कम है। बाकी एजुकेशन और सोशल इमेज दोनों मामलों में सपोर्ट बढ़िया दिख रहा है। बीस तारीख को आपको ईश्वर की कृपा दृष्टि का पात्र बनना होगा, बन जाएंगे आप, बनना होगा मतलब आप बन जाएंगे, लेकिन इसके बावजूद आप अपने मन की निराशा या उदासी को हटा नहीं पाएंगे। आपको चाहिए कि मन की निराशा और उदासी को साइड लाइन करके बस अपने काम पर बने रहें और आप जो चाहते हैं वो चीज़ होनी शुरू हो जाएगी। अगर आप अपने मन से हार जाते हैं और मन को थोड़ा सा, मतलब बहुत ज़्यादा तो नहीं कर पाएंगे, थोड़ा सा नियंत्रित करने में विफल हो जाते हैं तो चीज़ें आपके पक्ष में नहीं हैं। आप जिन चीज़ों में अपने आप को फेलियर मान रहे हैं उसमें काम करके आगे बढ़िए, सफलता मिलने की संभावना दिखती है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में यह दिन सपोर्ट कर रहा है।
21 तारीख ऐसा दिन है जब आप अपना आत्म साक्षात्कार करें, सेल्फ एनालिसिसमेंट और सेल्फ इंटरव्यू अगर आप करते हैं, अपने साथ बैठते हैं, अपने आप में थोड़ा सोच विचार करते हैं तो सही निर्णय लेने में सफलता मिलेगी। अगर किसी मामले पे स्टक हैं और आगे नहीं समझ पा रहे क्या करना है तो अपने साथ बैठिए और अपने आप में विचार विमर्श करिए, आपको अपने अंदर से ही सही आइडिया आ जाएगा। इस दिन आप सही पथ पर वापस आ जाएं, इसकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में 80% का सपोर्ट बनाए है। 22 तारीख का जो दिन है ये आपको सोशल इमेज बनाने के लिए अंदर से प्रेरित करेगा, जिसकी वजह से आप शुरुआत कर सकते हैं। यहाँ अपने बुद्धि विवेक से काम करते हैं तो आपको सफलता मिलेगी, दूसरों के आइडियाज़ पर फेलियर मिलेगा। इस दिन आपका कोई स्पेसिफिक काम अगर टल जाता है, डिले हो जाता है, तो वो चीज़ बाद में आपके लिए पूरा करना पॉसिबल होगा। तो ज़्यादा जल्दबाजी नहीं करना है। इस दिन आप अपने आप को थोड़ा एक लर्निंग पर्सन भी बनाए रखें तो ये ज़्यादा बढ़िया होगा। ये जो दिन है ये आपकी इमेज को इनबिल्ट करने में एक बेस का काम करेगा, इसलिए चीज़ों में ज़्यादा हलचल ना करें और जैसा कुछ आपके फेवर में आ रहा है उसे आने दें। ये दिन रिलेशन और एजुकेशन में बढ़िया है। सोशल इमेज में आपको कॉन्शियस रहना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। तो कन्या राशि, यह था आपका राशिफल 16 जनवरी से लेकर 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो तुला राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। तुला राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है काफ़ी अच्छा और स्पेसिफिक इसलिए रहेगा क्योंकि परिवार का सहयोग, सपोर्ट, सानिध्य आपको पूरा मिलेगा। इस दिन आप खुश रहेंगे, आपकी कोई कार्य योजना पूरी हो जाए इस बात की भी संभावना दिखती है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट करता है। 17 तारीख भी बढ़िया दिन है। प्रेम संबंधों के मामले में ये दिन बहुत सपोर्ट कर रहा है, लेकिन आपको तीसरे लोगों के हस्तक्षेप को इनकार करना होगा। वे अपने हों या पराये हों, इंटरफेरेंस को बंद कर देना होगा। चाहे आप मैरिड हों या अनमैरिड, तीसरे का हस्तक्षेप आपके रिलेशनशिप को डैमेज करेगा। अच्छा, रिलेशन हो गया, हटा देते हैं। अब दूसरी चीज़ें, ईश्वर की कृपा आप पे रहेगी, इसलिए सीधी कृपा आप पे रहेगी, इसलिए जिन कामों को हाथ मिलेंगे उसमें सफलता मिलने के अच्छे संयोग दिखते हैं। नए काम को शुरू कर सकते हैं और कुछ नया क्रिएटिविटी वाला काम भी कर सकते हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन बढ़िया है। 18 तारीख ऐसा दिन है जो हाई एंड एनर्जी सोर्स आपको प्रोवाइड कराएगा, जिसकी वजह से आप अंदर से काफ़ी मोटिवेट फील करेंगे। साथ ही साथ जब आप अपने काम में इन्वॉल्व होंगे तो ईश्वर का सपोर्ट आपको मिल जाएगा या एक डिवाइन पावर आपको सपोर्ट कर रही है ऐसा फील होगा, क्योंकि सराउंडिंग में चीज़ें आपके फेवर में मुड़ती चली जाएंगी। ये दिन आपके फेवर में है।
ओवर कॉन्फिडेंस आपका दुश्मन है, इस बात को ध्यान रखिए। बाकी कोई प्रॉब्लम इस दिन नहीं दिखती है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में यह दिन सपोर्ट करता है। 19 तारीख ऐसा दिन होगा जो बिल्कुल 18 की रिप्लिका होगा, लेकिन इस दिन 19 तारीख को इकोनॉमिकल ग्रोथ आपकी काफ़ी अच्छी हो या इकोनॉमिकल मामले में, फाइनेंशियल मामलों में फ्यूचर में आप क्या करें इसकी योजना अगर आज बनाते हैं तो ये इसमें सपोर्ट करता है। इस दिन भी आपको एक डिवाइन सपोर्ट मिलता तो रहेगा, लेकिन आपको शांत रहना है, अपनी योजना दूसरों को नहीं बतानी, बस इतना खाली ध्यान रखिए। ये दिन भी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 20 तारीख भी आपको फाइनेंशियल सपोर्ट करता है, लेकिन ये उन मामलों में सपोर्ट करता है जहां फंसे हुए फाइनेंशियल मामले क्लियर आउट हो जाएं। पैसों के खर्च के बढ़ने की संभावना, लग्जरियस प्रोडक्ट्स पे आपके पैसे ज़्यादा खर्च हों, परिवार की ज़रूरतों पर भी आपके अनायास खर्च हो जाएं, या इसको ऐसा समझें गैर ज़रूरतों पर अनायास खर्च हो जाएं, इसकी संभावना है। घर में जिन लोगों की हेल्थ में कुछ भी इशू हो छोटे मोटे, उनका थोड़ा ध्यान रखिएगा। बाकी ये दिन सही है, फेवर में है। Relation, education, social image, business, job, property, इन सभी में ये दिन सपोर्ट कर रहा है। 21 जनवरी का दिन आपके मन में एक दुविधाजनक शंका बना के रखेगा। हालांकि ये दिन relation, education, social image, business, job, property सभी मामलों में सपोर्ट करता है और साथ ही साथ आने वाले समय में आपकी योजना में एक बेहतरीन काम आप करें। अगर इस दिन योजना बनाते हैं तो उस योजना पे बेहतरीन प्रदर्शन करें फ्यूचर में, इसमें भी सपोर्ट करता है। लेकिन इसके बावजूद इस दिन आपका मन ना जाने क्यों नेगेटिविटी से घिरा रहेगा। वो सारी नेगेटिविटी सिर्फ आपके दिमाग में है। अपने माइंड पर थोड़ा सा फोकस करिए और उस नेगेटिविटी से ओवरकम करने की कोशिश करिए। बस ये दिन पूरा आपको सपोर्ट करता है, फेवर करता है। 22 तारीख एक सेलिब्रेशन का दिन है तुला राशि, और इस दिन आप ट्रायंगुलर सिचुएशन में सक्सीड होंगे। रिलेशन, बिजनेस और फैमिली मैटर्स में आपको शांति और सुख दोनों प्राप्त हो, इसकी संभावना है। किसी ऐसे मामले में जहां एक मनोरंजक माहौल बना हो, वहां आपका इन्वॉल्वमेंट हो या आपकी वजह से वो मनोरंजक माहौल बने, ऐसी सिचुएशन भी दिखती है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज में ये दिन सपोर्ट भी करता है और साथ साथ ये दिन ऐसा भी है जब लोग आपकी प्रेजेंस से खुश रहेंगे। तो तुला राशि, ये था आपका राशिफल 16 से लेकर 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो वृश्चिक राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। वृश्चिक राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है यह काफ़ी पैशन से भरा रहेगा, लेकिन चीज़ों को स्टेप बाय स्टेप करेंगे तभी।
पैशन होने के बावजूद जल्दबाजी नहीं करनी। पैशन अच्छा है लेकिन जल्दबाजी दुश्मन है। बस इतना तालमेल बनाना है, चीज़ों को एक एक करके करते जाइए, पैशन को बरकरार रहने दीजिए और देखिए चीज़ें आपके फेवर में मुड़ती चली जाती हैं। बिजनेस के मामले में आपके अकॉर्डिंग चीज़ें होंगी। जॉब प्रोफाइल में भी आपके रिस्पेक्ट के बढ़ने के संकेत हैं। सोशल इमेज, एजुकेशन और रिलेशन, इन तीनों में ये दिन सपोर्ट कर रहा है। सत्रह तारीख आपके लिए ऐसा है जो थोड़ी मोड़ी समस्याओं को शुरुआत में ही आपको दिखा देगा कि भाई आज ये ये प्रॉब्लम्स हैं। प्रॉब्लम्स को एज इट इज़ रहने दीजिए, अपने काम पर चलिए और आगे बढ़ जाइए। प्रॉब्लम एक तरफ रहेंगी, आप अपने रास्ते पर एक तरफ रहेंगे। प्रॉब्लम के रहने के बावजूद आपकी सफलता रुकेगी नहीं, लेकिन अगर आप रुक गए, प्रॉब्लम्स को देख के पीछे आ गए तो फिर सब खत्म। इस चीज़ को ध्यान रखिए। कुछ स्पेसिफिक मामले जहां आपको लगता है या आप जानते हैं कि यहां पर मैं अटक जरूर जाऊंगा या अटक जाऊंगी, उस मामले में भी अगर आप आगे बढ़ते हैं तो मिरेकली चीज़ें आपके पक्ष में आ जाएंगी। ये दिन रिलेशन के मामले में, एजुकेशन और सोशल इमेज तीनों मामलों में साठ प्रतिशत का सपोर्ट बनाए हुए हैं। अठारह तारीख आपके अहंकार को नियंत्रित करने के लिए चेतावनी देता है, बस यही इतना ध्यान रख लीजिए, ये दिन पूरा फेवर करता है। ईश्वर की कृपा आप पर है, लोगों का भरोसा आप पे दिखता है, चीज़ें आपके पक्ष में हैं, आप सिचुएशन को मैनिपुलेट करके, ऑपरेट करके अपने फेवर में ले आएंगे, बस अहंकार से हार जाएंगे, बस इतना ध्यान रख लीजिए, बाकी चीज़ें ठीक हैं। तो अहंकार वाले मामले को कंट्रोल करेंगे तो सोशल इमेज भी ठीक रहेगी, अदरवाइज रिलेशन और एजुकेशन में ये दिन बढ़िया है। अब बात करते हैं उन्नीस तारीख की। ईश्वर की कृपा इस दिन भी लगातार बनी है। अच्छे और बुरे में से सिर्फ अच्छे को चुनना है, बुराई को छोड़ देना है। स्वार्थ और निस्वार्थ में से निस्वार्थ को चुनना है, स्वार्थ को छोड़ देना है। सेल्फिशनेस से इस दिन दूर रहना है। इस दिन आप कुछ अकल्ट साइंस का या ईश्वर के ग्रंथों का, धार्मिक पुस्तकों का अध्ययन करें, आपको करना चाहिए। ये आपको मन में बहुत शांति प्रदान करेगा, मन की हलचल को खत्म करेगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। और साथ ही साथ प्रेम के मामलों में, जब प्रेम, जब आपके दिल से प्यार है जो आ रहा लोगों के लिए, अपने लिए, जीवन साथी के लिए, भाई के लिए, बहन के लिए, दोस्त के लिए, इसमें वृद्धि होने वाली है। तो ये दिन बहुत बढ़िया है इस चीज़ में। बीस तारीख थोड़ा बुरा हो सकता है जब आपका सोचा समझा काम ना हो पाए या सिचुएशन या चीज़ें आपके अकॉर्डिंग ना मुड़े, उस वाले मामले में आपको चीज़ों को एज इट इज़ छोड़ देना है। चीज़ों को ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश करना सिचुएशन को और ख़राब कर सकता है और ज़रूरत से ज़्यादा मामलों में अपने आप को इंटरफेरेंस मोड में डालना या पैनिक करना आपके गलत डिसीजन को भी ले सकता है, जिसकी वजह से आपकी चीज़ें और ख़राब हों। तो इस पूरे मामले को छोड़ दें और सिचुएशन को शांत होने का वेट करें, ठीक है, बस इतना ही करना है। अच्छा, इस दिन ध्यान रखिएगा बीस तारीख को कि आप अपने रूटीन पर बने रहें, किसी नए काम को ना करें, किसी को नया प्रॉमिस ना करें, किसी नए प्रोजेक्ट में हाथ ना लगाएं। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में बढ़िया नहीं है।
<clears throat> 20 तारीख आपके लिए है कि आप दूसरों पर भरोसा ना करें, चीज़ें सॉरी 21 तारीख आपके लिए है कि आप दूसरों पर भरोसा ना करें। 20 तारीख को जो सिचुएशन खराब हुई थी वो अप्रॉक्सीमेटली 80% तक इस दिन सुधर जाएगी, लेकिन 20% का लैक बचा है जहां आपको नुकसान हो सकता है। कुछ एक ऐसे मामले जहां आपको लगता है कि मैं फंस गया हूं, वहां पर देखें कि सिचुएशन में आपको निकलने की योजना आपसे ही मिल जाएगी, आपको किसी एडिशनल हेल्प की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। विचार करेंगे तो हो जाएगा, नहीं करेंगे तो नहीं होगा। इस दिन आप बड़े मामलों को और बड़े डिसीजंस को टाल के रखें, यही अच्छा है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में यह दिन 40% सपोर्ट कर रहा है। अब बात करते हैं 22 तारीख की। इस दिन भी आ, अब वो 20 तारीख वाली प्रॉब्लम ख़त्म हो गई, अस्सी प्रतिशत तक समाप्त हो गई थी। अब 21 तारीख की जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम और कम हो जाएगी 22 तारीख को, जब यहां पर आप किसी स्पेसिफिक एक प्रॉब्लम को टैकल करना शुरू करते हैं। एक एक को टारगेट करिए, एक को टारगेट करेंगे तो एक साधे सब सधे, ऐसे हो जाएगा। <clears throat> इस दिन स्वास्थ्य में सुधार, कुछ बुरे पुराने खराब टूटे हुए रिलेशनशिप्स में भी सुधार होने की गुंजाइश दिखती है। इस दिन आप बहुत ज़्यादा चीज़ों को अपने पक्ष में करने की कोशिश ना करें। किसी मतलब जो भी आपका टारगेट इस दिन है, किसी एक मामले को हाथ में लें और उस पर ही बने रहें। मल्टीपल चीज़ों को एक साथ करने की कोशिश ना करें, नहीं तो किसी में भी सफलता नहीं मिलेगी। एक मामले को हाथ में लेंगे तो उसमें सफलता मिलेगी, भले वो आपके फेवर में हो या आपके अपोज में हो। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में यह दिन 40% सपोर्ट करता है। तो वृश्चिक राशि, ये था आपका राशिफल 16 से लेकर 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye. हेलो धनुराशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। धनुराशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है काफ़ी अलग प्रकार का रहेगा। इस दिन अगर आप दूसरों की मदद करना चाहते हैं तो ये दिन आपको बहुत सपोर्ट करेगा, लेकिन फिर आपका सारा काम पेंडिंग हो जाएगा। <laughs> तो इतना पोलाइट तरीके से बता रहा हूं, दूसरों की मदद करने वाले मामले को पेंडिंग करके पहले अपनी पेंडेंसी को दूर कर लीजिए और फिर समय बचे तो दूसरों की मदद कर लीजिएगा। बस यही इस दिन की स्ट्रेटजी बना लीजिए, ठीक रहेगा। अदरवाइज में इस दिन, अदरवाइज मतलब इसके अलावा इस दिन कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स आएंगे आपके अपने काम में जो जाने पहचाने होंगे। जैसी सिचुएशन, जैसी प्रॉब्लम को आपने पास्ट में भी टैकल किया होगा, उस तरह की सिचुएशन को अगर आप कोशिश करेंगे, चाहेंगे या अपने आप में एक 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 मेमोरी कर लेंगे कि अच्छा मैंने ये ऐसे टैकल कर रखा था तो इस तरह से मिलती जुलती सिचुएशन को तो फिर से कर सकते हैं, तो वो हो जाएगा। इस दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों पर 70% का सपोर्ट बना हुआ है और पॉजिटिव सपोर्ट है।
सत्रह तारीख को चीजें फॉर्चुनेटली आपके फेवर में मुड़ेंगी। जब ये सिचुएशंस आपके फेवर में मुड़ रही हों तो उस समय आपको न्यूट्रल होकर चलना है। ऐसा नहीं है बहुत उतावलापन नहीं करना है। जब परिस्थितियां आपके पक्ष में मुड़ रही हो तो उनको मुड़ने दीजिए। थोड़ा सा जैसे होता है ना कभी कभी कि कुछ चीज़ें आपके पक्ष में फिफ्टी परसेंट मुड़ गई, अब आप वहीं उतावले हो गए तो वह बाकी का फिफ्टी परसेंट नहीं मुड़ेगा, उसको पूरा मुड़ जाने दीजिए। वेट करिए, इंतजार और इत्मीनान, पेशेंस आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। और साथ ही साथ इस दिन आप दूसरे लोगों के बारे में प्री जजमेंटलनेस से बचिए। पहले से कुछ भी प्लान नहीं करना, पहले से अपने आप को जज नहीं करना है, आ, मतलब दूसरों के मामले में अपने आप को जज नहीं करना है कि आप दूसरों के बारे में या दूसरे सिचुएशन में क्या सोचते हैं। जब चीज़ें बदलनी शुरू हों या लोग आपके साथ इंटरेक्शन में आए तब अकॉर्डिंगली आप परसेप्शन बनाएं। समय के साथ साथ किसी व्यक्ति से मिलिए, उसकी बातचीत व्यवहार से उसके पर उसके बारे में परसेप्शन बनाएं, ना कि उसकी शक्ल और पहनावा देख करके। इस चीज़ का ध्यान रखिए। किसी भी काम को आप इस दिन हाथ में लेते हैं तो आप अपना पूरा सहयोग, पूरा योगदान उस काम में दे पाएंगे, इसकी पूरी पॉसिबिलिटी बनी है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में पूरा सपोर्ट करता है। अठारह तारीख द्विपक्षीय मामलों में यानी टू वे सिचुएशंस में आपको सिचुएशन को मैनेज करने की क्षमता देती है। तो यहाँ पर आप दो मामलों को एक साथ निपटा सकते हैं या साइमल्टेनियसली दो चीज़ों को मैनेज कर पाएंगे। इस दिन आप अपने आप को अगर एक नए अर्निंग सोर्स की ओर मोड़ना शुरू करते हैं या किसी साइड बिजनेस को स्टेबल करने के बारे में प्लानिंग शुरू करते हैं तो ये सब हो जाएगा। इस पर आपको काम करना चाहिए। इस दिन आपके द्वारा लिए गए डिसीजंस काफ़ी अच्छे होंगे और चीज़ें फॉर्चुनेटली आपको सपोर्ट करती चलेंगी। आप मुश्किल चीज़ों को हाथ में लेंगे और वो फॉर्चुनेटली आपसे हैंडल होती चली जाएंगी। ये आपका इस दिन का ऐसा राशिफल है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है, साथ ही साथ फाइनेंशियल ग्रोथ को भी सपोर्ट करता है। उन्नीस तारीख आपके बिहेवियर में एक रूडनेस ला सकता है। इस रूडनेस के बावजूद आप अपने टारगेट्स को अचीव कर सकते हैं, लोगों को मैनिपुलेट कर पाएंगे। अगर कोशिश करेंगे तो आप अपने मन में क्या है, अपनी फीलिंग्स को दबा पाएंगे, छिपा पाएंगे लोगों को बताने से, और वो प्रिटेंड कर पाएंगे जो आप दिखाना चाहते हैं। इस दिन आप अगर कहीं पर जॉब करते हैं तो किसी सीनियर फीमेल ऑफिसर का सपोर्ट आपको मिल जाए, इसकी संभावना दिखती है। घर में मम्मी का या आपके जो बड़ी फीमेल मेंबर्स हैं फैमिली की, उनका सपोर्ट मिले, इसकी पॉसिबिलिटी दिखती है। और अगर इस तरह के दोनों लोग आपके जीवन में कहीं भी नहीं हैं तो दुर्गा माता का सपोर्ट आपको बना रहेगा। <laughs> दिल रखने के लिए नहीं कह रहा हूं, सच में बना रहेगा भाई। <clears throat> एक फेमिनिन एनर्जी का सपोर्ट आपको इस दिन बना रहेगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज में से एजुकेशन और सोशल इमेज में अच्छा है। रिलेशन के मामले में आप थोड़ा सा सख्त मिजाज रहेंगे बस, और कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बीस तारीख को टू वे सिचुएशन आपके फेवर में नहीं दिखती, इस वजह से आपको अपने काम से काम रहना चाहिए। जब द्विपक्षीय मामला हो ना तो अपना मतलब साधिए, दो लोगों का मामला हो तो अपने आप को देखिए। आप सिचुएशन में सिर्फ अपने पक्ष को देखिए, दूसरे का पक्ष छोड़ दीजिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो प्रॉब्लम में नहीं फंसेंगे। वे मामले जहां आप दुविधाग्रस्त हो जाएं वहां अपना फायदा किसमें है इसको प्रायोरिटी दीजिए तो आप दुविधा से निकल जाएंगे। अदरवाइज ये दिन अच्छा नहीं है। बीस तारीख relation, education, social image, job, business, property किसी में भी बढ़िया सपोर्ट नहीं दे रहा। लेकिन अगर आप सिर्फ अपने काम से काम रहते हैं और दूसरों को साइड लाइन कर देते हैं, मतलब ऐसा नहीं बोल के साइड लाइन करना, बस मन में साइड लाइन कर देते हैं, तो आप कम से कम प्रॉब्लम में फंसेंगे। इक्कीस तारीख एक ऊर्जा से भरा हुआ दिन है जो आपके कई सारे रुके हुए कामों को चला सकता है, करवा सकता है, नई योजनाएं बनवा देगा। इस दिन किसी नए काम को शुरू करके सक्सेसफुल भी हो सकते हैं, इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन आप अपने आप को अगर आगे ले जाना चाहते हैं किसी स्पेसिफिक एक मामले में तो उसमें भी ये दिन सपोर्ट करता है। ये दिन भी रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट कर रहा है। बाईस तारीख कुछ समस्याओं के बावजूद आपको आगे बढ़ने की प्रेरणा भी देगा और आगे बढ़ने में मदद भी करेगा। अगर प्रॉब्लम्स को देखकर रुक गए तब तो फिर मामला खत्म, और प्रॉब्लम्स को देखने के बावजूद आप आगे बढ़ने का निर्णय लेते हैं तो मिरेकली चीज़ें आपके फेवर में मुड़नी शुरू होंगी और ये जो चीज़ें आपके फेवर में मुड़ेंगी इसका आपको बेनिफिट मिलेगा, मोटिवेशन आ जाएगा। घरेलू मामलों में चल रही समस्या का निदान हो इसकी संभावना भी इस दिन दिखती है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सत्तर प्रतिशत का सपोर्ट बनाए हैं। तो धनुराशि, ये था आपका राशिफल सोलह से बाईस जनवरी का। राशिफल आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। बाय बाय। हेलो मकर राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मकर राशि आपके लिए सोलह जनवरी का जो दिन है ये काफ़ी भाग्यशाली और भाग्यकारी दोनों रहेगा। भाग्यकारी इस सेंस में रहेगा कि सिचुएशंस आपके फेवर में मुड़ेंगी कुछ कुछ मामलों में, कुछ कुछ हिस्सों में दिन के, उन सिचुएशंस का बेनिफिट उठाना है। भाग्यशाली इस तरह रहेगा कि अगर आप एक प्लान बनाकर काम करते हैं इस दिन की ये ये चीज़ें ऐसे ऐसे मैनेज करनी हैं तो वो मैनेज हो जाएंगी। ये दिन आपको सपोर्ट बहुत कर रहा है। अब सवाल ये है, सपोर्ट हर तरह से कर रहा है, relation, education, social image, property, business, पढ़ाई लिखाई, सब में। सवाल सिर्फ ये है कि क्या आप इस सपोर्ट को ले रहे हैं? अगर लेते हैं तो हाँ ठीक है, बढ़िया है, नहीं लेते तो फिर अब ये आपकी अपनी चॉइस है। सत्रह तारीख सिचुएशन में पोस्टपोनमेंट दिखाता है, आपका कोई काम टल जाए, आप उसके लिए दिन भर परेशान रहें और दिन भर में काम ना हो। <laughs> ये तो एक मामला था। दूसरा, आप कुछ नया सीखना चाहते हैं तो ये दिन बहुत अच्छा है इसके लिए। तीसरा, लोग इस दिन आपको मैनिपुलेट कर सकते हैं, अपने बातचीत के जाल में फंसा कर आपसे अपना काम निकलवा सकते हैं, अपना उल्लू सीधा करके आपका उल्लू तिरछा करके निकल जाएंगे। तो इस तरह से ये दिन आपको थोड़ा सावधान रहना है। अगर आप अपने मामले, अपने काम को करना चाहते हैं तो उसके लिए ये दिन बढ़िया है। अगर आप खुद चीज़ों को निपटाना चाहते हैं तो उसके लिए दिन बढ़िया है, लेकिन अगर आप लोगों का सहयोग चाहते हैं तो फिर प्रॉब्लम फंसेगी, थोड़ा ध्यान रखिएगा। रिलेशन, एजुकेशन में ये दिन अच्छा, सोशल इमेज में बुरा है। 18 तारीख आपको मानसिक रूप से शांति देगी, आपका कोई काम लगभग कंप्लीट हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी है। इस दिन आपके द्वारा सोचे गए कुछ एक मामले आपके फेवर में आए इसकी पॉसिबिलिटी है। आप खुश रहेंगे और चीज़ों को अपने पक्ष में देखेंगे और उसकी उस उस प्रसन्नता का आनंद लेंगे। तो ये दिन बहुत बढ़िया है आपके लिए इस सेंस में। लेकिन यहाँ ये याद रखिएगा कि आप ओवर कॉन्फिडेंस में ना आए और जो कैजुअल मोड है ये बस एक टाइम पीरियड भर के लिए है। अगर जैसे आप इस दिन आराम करना चाहते हैं तो इतने बजे तक आराम करना है, उसके बाद काम पे लगना है, ये याद रखिएगा। सारा दिन आराम करेंगे तो फिर कोई दिक्कत नहीं होगी, वैसे नुकसान तो कुछ नहीं, बस दिन निकल जाएगा। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज सब में ये दिन सपोर्ट करता है। 19 तारीख <clears throat> सपोर्ट नहीं करता, पहले जान लो। Relation, education, social image, property, business, job किसी में सपोर्ट नहीं करता। अब इस दिन को अपना कैसे बनाएं, बुरा दिन है। अपना बनाने के लिए अपने आप में केंद्रित हो जाइए। सेल्फ सेंट्रिक, ईगोसेंट्रिक नहीं। ईगोसेंट्रिक तो चाहता है कि दुनिया देखे कि भाई मैं ही दुनिया का सेंटर हूं। नहीं नहीं नहीं, वो नहीं करना। सेल्फ सेंट्रिक हो जाना है, बस मैं मेरा काम निकाल ले जाऊं, मुझे बाकी किसी से लेना देना नहीं। किसी को 1 लाख का फायदा हो, 50 लाख का फायदा हो, 1 रुपए का फायदा हो, मुझे कोई लेना देना नहीं। किसी का 1 रुपये नुकसान हो रहा है, चाहे 10 लाख का नुकसान हो रहा है, मैं किसी का नुकसान नहीं कर रहा, मैं मेरा काम देख रहा हूँ और मेरे ही काम को मुझे करना है। यही है सेल्फ सेंट्रिकनेस। और इसी सेंस में अगर आप आ जाते हैं तो इस दिन का आप फायदा उठा सकते हैं। किसी नए काम को मत शुरू करिए, आपका जो रूटीन वर्क है उसी में बने रहिए, यही आपके लिए बहुत बढ़िया है। 20 तारीख आपको फिर ये भी दिन अच्छा नहीं है। इस दिन आ, मतलब ये भी अच्छा नहीं है। <clears throat> धोखा मिल सकता है, दूसरों को जो काम आपने डेलीगेट किया उस काम में असफलता मिल जाए, लोग आकर बताएं यार आपका काम नहीं हुआ, ऐसी सिचुएशंस का सामना हो सकता है। इस दिन लोग आपका फायदा उठा लें और आपको नुकसान पहुंचा दें, इसकी संभावना है। तो इसलिए ध्यान रखिए कि बड़े मामले, लेन देन के, लीगल मामले, इन सबको टाल दीजिए। इमोशनल मामलों को भी टाल दीजिए। अगर आप एक गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रिलेशन में हैं तो इस दिन अपने प्या-, अपने प्यारे से, अपनी प्यारी से मिलना कैंसिल कर दीजिए, झगड़ा होने की संभावना भी है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट नहीं करता।
अब 20 के बाद 21 तारीख वापस बिल्कुल यू टर्न ले लेगा, पूरा सपोर्ट, फुल 100% का सपोर्ट, परिवार का सहयोग, दोस्तों का सहयोग, हर तरफ से आपको सपोर्ट मिलेगा, मन खुश रहेगा। दो दिन की निराशा पूरी तरह से समाप्त और आपका दिन खुशहाल। कोई काम आपका पूरा हो जाए इसकी पॉसिबिलिटी है, नए काम बनेंगे, नई योजनाएं बने इसकी भी संभावना दिखती है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन सब में ये दिन सपोर्ट करता है। 22 तारीख हर चीज़ में सपोर्ट करता है, रिलेशन में, एजुकेशन में, सोशल इमेज में, फाइनेंस में, लोगों को मैनिपुलेट करने में, हर चीज़ में सपोर्ट करता है, एक छोड़कर, वो है आपका अहंकार, घमंड, ईगो। ईगो में ये दिन इस तरह से आपको सपोर्ट नहीं करता है कि सब कुछ आपका बिगाड़ दे। तो अगर आप अहंकार में आते हैं तो सब तबाह करेंगे, अहंकार को साइड लाइन कर देते हैं तो सब आपका है और आप चीज़ों को अपने हिसाब से मैनेज करने में कामयाब होंगे। जिन लोगों को मैनिपुलेट करना चाहते हैं, करने की ज़रूरत नहीं, लोग आपका काम करने को तैयार हैं, लेकिन अगर आप ईगोइस्ट होकर मैनिपुलेट करेंगे तब गड़बड़ होगी। तो ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, हर चीज़ में ठीक ठाक बढ़िया है। तो मकर राशि, ये था आपका राशिफल 16 से लेकर 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा, तब तक के लिए बाय बाय। हेलो कुंभ राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। कुंभ राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है ये काफ़ी अलग प्रकार का और फेवर में भी रहेगा। अलग क्यों रहेगा वो समझिए और फेवर में क्यों रहेगा वो समझिए। अलग इसलिए रहेगा क्योंकि आप अपनी सोच को नियंत्रण नहीं कर पाएंगे, नियंत्रित नहीं कर पाएंगे। कुछ ऐसी इमेजिनेशन आपके थिंकिंग में, ख्यालों में, कल्पनाओं में आएंगी जो थोड़ा वाइडर रूप ले लें। आप अगर 10 का सोच रहे हैं तो 1000 की सोचने लगे, ऐसी थिंकिंग आ सकती है और इस थिंकिंग को रोक नहीं पाएंगे। अब फेवर में इसलिए है कि जो भी आप सोचते हैं उस सोच को अगर एक दिशा दे देते हैं तो फिर आप अपनी थिंकिंग को इस्तेमाल कर सकते हैं। कल्पना की एक शक्ति होती है। इंसान ने कल्पना करी कि वो उड़े और फिर हवाई जहाज बना लिया। हाँ, लगे बहुत सारे साल लगे, सालों लग गए, लेकिन कल्पना सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि कल्पना से ही आइडियाज़ निकलते हैं। कल्पना के कल्पना से जो आइडियाज़ निकले उन आइडियाज़ के ऊपर आप कल्पना में योजना बना सकते हैं, अपने थिंकिंग इमेजिनेशन में एक प्लानिंग कर सकते हैं। तो आप 16 तारीख को यही करें। इस चीज़ को याद रखिए कि आप जो कुछ भी अचीव करना चाहते हैं या जिस चीज़ के लिए एक उम्मीद लगाते हैं या एक, एक इमेजिनेशन करते हैं, कल्पना करते हैं, वो चीज़ अचीवेबल है, लेकिन उस चीज़ को अचीव करने की प्लानिंग अगर प्रॉपर नहीं होगी तो वहाँ तक पहुँचिएगा नहीं। तो इस चीज़ के लिए इस दिन को इस्तेमाल करिए। अदरवाइज में ये दिन सराउंडिंग में, या कल्पना वाले मामले के अलावा सराउंडिंग में ये दिन अच्छा रहेगा, कोई नुकसान आपको नहीं दिखता, किसी तरह का कोई सीधा लॉस आपको नहीं दिखता, चीज़ें आपके फेवर में हैं। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन बढ़िया दिख रहा है। सत्रह तारीख टू वे सिचुएशंस को आपके फेवर में नहीं आएगा, तो आप अपने व्यावसायिक लेन देन जो दो पक्षीय मामले हों, चाहे क्लाइंट के साथ हो, कस्टमर के साथ हो या आपके बिजनेस पार्टनर के साथ हो, उसमें थोड़ा सावधान रहिए। अपनी बात बताने से पहले जरूरी है कि उसकी बात को सुन और समझ लीजिए, ऑब्जर्वेट कर लीजिए, तब अपने रहस्य को खोलिए, वरना रुक जाइए। प्रेम संबंधों के मामले में भी आपको ऐसे ही करना है। अपने साथी को किसी तरह की एडवाइस नहीं देनी है क्योंकि वो मानने वाले नहीं हैं, तो इसलिए उनको सलाह नहीं देनी। वे मामले जो आपके करियर या आपके प्रोफेशन से जुड़े हैं, वहां पर आप अपने विवेक से, अपने दिमाग से निर्णय लीजिए, चीज़ें गलत नहीं होंगी। अदरवाइज में ये दिन अच्छा नहीं है, जैसा कि मैंने बताया। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में दिन सपोर्ट नहीं करता। 18 तारीख ट्रायंगुलर सिचुएशन में चीज़ों को आपके फेवर में मोड़ता है, लेकिन ये एक भविष्य सूचक दिन है, तो इस वजह से आपको फ्यूचर की प्लानिंग करने के लिए इस दिन का इस्तेमाल करना चाहिए। अगर आप एक प्रॉपर प्लान बनाने की कोशिश करते हैं और उस प्लान पर काम करके आगे बढ़ना चाहते हैं तो ये दिन इस चीज़ में पूरी पूरी तरह से आपको सपोर्ट करता है, फेवर करता है। लेकिन अगर आप सिर्फ इमेजिनेशन के दम पर आगे बढ़ना चाहते हैं तो ये दिन आपको सपोर्ट नहीं करता। अगर आपको किसी मामले में लगता है कि आप फंस रहे हैं और आपके पास रास्ता नहीं है तो थोड़ा सा सोचना शुरू करिए, स्टेप बाय स्टेप योजना बनानी शुरू करिए, रास्ता दिखना शुरू हो जाएगा। इस दिन व्यापारिक मामलों में सफलता, आर्थिक प्रगति, जॉब में आपकी इमेज का बनना, रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट करे, इसकी पॉसिबिलिटी पूरी दिखती है। 19 तारीख आपके लिए ऐसा दिन होगा जो आपको अपने में ही इनकैपेबल बना दे या बता दे या फील करा दे कि मैं उतना कैपेबल नहीं हूं, लेकिन आपकी कैपेबिलिटी आपकी थिंकिंग से थोड़ी ज़्यादा होगी और आप अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर ले जाएंगे। ये इस दिन का सिनेरियो होगा। लेकिन अगर आप अपने माइंड को सिर्फ मोड़ दें कि नहीं, मुझे अंडर एस्टिमेट नहीं होना है, मैं चीज़ों को अलग तरीके से मैनेज कर सकती हूँ, कर सकता हूँ या मैं इस चीज़ को कर सकता हूँ, तो फिर कर ले जाएंगे। आपकी सोच से ही ये दिन चल जाएगा, इसको ध्यान रखिए। इस दिन आपको अपने आप को समझें तो एक अनलॉकिंग सिचुएशन में लेकर आना होगा। आप लॉक होंगे तो अनलॉक करने के लिए सिर्फ क्या सोचना है कि मैं ये काम कर सकता हूँ, बस इतना ही। और अगर फिर भी शंका आती है तो आप अपने कुछ पुराने किस्से याद कर लीजिए जब आपने कैपेबिलिटीज़ दिखाई थी, आपने अच्छी तरह से काम किया था और आप सक्सीड हुए थे, बस वो मोटिवेशन काफ़ी है। सेल्फ मोटिवेशन से ही आप आगे बढ़ जाएंगे। और अगर आप ऐसा करते हैं तो बहुत कुछ अचीव कर ले जाएंगे। इकोनॉमिकल मामलों में या फाइनेंशियल मामलों में थोड़ा कंजूस रहेंगे, लेकिन उसके बावजूद ये दिन आपको फेवर करता है। नए काम को मत शुरू करिएगा, लेकिन पुराने काम में सफलता दिखती है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों में सपोर्ट करता है। 20 तारीख आपके लिए ऐसा होगा जो आपकी रूडनेस को थोड़ा सा बढ़ाए, आपके अंदर एक झगड़ालू प्रवृत्ति को लेकर के आए, लेकिन उसके बावजूद अगर आप इसको मैनेज करना चाहते हैं और ये सोचते हैं कि मैं इसको आसानी से कंट्रोल कर सकता हूं, तो एक्चुअली आप कंट्रोल कर ले जाएंगे। और जिनको आप प्यार करते हैं, जिनके लिए आपकी फीलिंग है, उनको आप इग्नोर करके ना चलें, उनकी बातों को भी इग्नोर ना करें। जरूरी नहीं आप उनकी बातों को मानें, प्यार से बात को सुन लेना बहुत बड़ा काम होगा। अच्छा, इसके अलावा जिन चीज़ों में आप हाथ लगाएंगे या जो काम अपने हाथ में लेंगे उसमें सफलता आपकी निश्चित है। आगे बढ़िए और सफलता मिलती जाती है। इस दिन आपका रेबेलियन नेचर यानी थोड़ा विद्रोही स्वभाव भी दिखना शुरू होगा, तो आप कुछ लीक से हट कर करें, इसकी पॉसिबिलिटी बनती है। ये दिन रिलेशन के मामले में आपको थोड़ा टफ चैलेंजेस दे सकता है, क्योंकि आप अपने साथी को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, नाहक कोशिश करेंगे, साथी को कंट्रोल कर नहीं पाएंगे, बिना वजह की कोशिश करेंगे, तो उससे थोड़ा टफ सिचुएशन होगी। अदरवाइज रिलेशन और एजुकेशन में ये दिन बढ़िया है। 21 तारीख आपके हेल्थ में इंप्रूवमेंट लाने वाला दिन है। अगर स्वास्थ्य संबंधित समस्याओं का शिकार थे या परेशान थे तो इसमें इंप्रूवमेंट मिल जाएंगी। लिक्विड डाइट को थोड़ा सा ऐड करने की ज़रूरत है और साथ ही साथ आपको अगर मेडिकल प्रेस्क्रिप्शन पर हैं तो उसका फॉलो करना, पालन करना जरूरी है। इन चीज़ों के अलावा अगर कोई रिलेशन टूट रहा है, चरमरा रहा है और उसे फिर से ठीक करना चाहते हैं तो उसे बेहतर करने की पॉसिबिलिटी आपको अपॉर्चुनिटी सी इस दिन 21 तारीख को मिल जाएगी। इस दिन आपके द्वारा लिए गए कदम, उठाए गए कदम भविष्य में आपके जीवन को अलग परिप्रेक्ष्य में ले जाएं, इसकी संभावना दिखती है। इस दिन आपको एक और बात का ध्यान रखना चाहिए कि अगर कोई समस्या आ जाती है तो आप तुरंत किसी भी समस्या का समाधान खोजने की कोशिश ना करके यह सोचिए पहले कि कौन सी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, जो सबसे बड़ी है उसी पर टारगेट करिए और वो सुलझती जाएगी, साथ साथ दूसरी समस्याएं भी खत्म होती जाएंगी। करके देख लीजिएगा। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, इन तीनों मामलों में 70% सपोर्ट कर रहा है। 22 तारीख फॉर्चुनेटली बहुत बढ़िया दिन है। जब आपको, आप ये रीडिंग अगर 22 तारीख से पहले देख चुके हैं तो 22 तारीख के लिए एक प्रॉपर प्लानिंग बना लीजिए कि मुझे इस दिन क्या-क्या करना है और कैसे-कैसे करना है, बिल्कुल वैसे वैसे होता चला जाएगा। अगर फिलहाल आप 22 तारीख को ही इस रीडिंग को देख रहे हैं तो अभी भी समय है, थोड़ा प्लान करके काम करिए, बिना सोचे विचारे मत करिए। अगर आप सोच विचार के प्लान करके काम करते हैं तो सफलता ज़्यादा मिलेगी। अच्छा, ये वाला मामला साइड करते हैं। अब दूसरी चीज़ें, एजुकेशनल मामले, लर्निंग के मामले, इनके लिए ये दिन सुपर्ब, बहुत बढ़िया है और बहुत फायदेमंद है। अब इसको भी साइड करते हैं। <laughs> अगली चीज, दिन के कुछ हिस्सों में फॉर्चुनेटली चीजें आपके कंट्रोल में या आपके फेवर में मुड़ेंगी। हो सकता है कोई व्यक्ति आपको मिले जिससे आपको फायदा मिल रहा हो, उठा लीजिए। कोई सिचुएशन आपके फेवर में आ गई, उस सिचुएशन का बेनिफिट ले लीजिए। तो इस तरह से दिन को आप मैनेज कर सकते हैं। वैसे ये दिन अच्छा है, कोई नुकसान नहीं दे रहा। तो रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों पर 22 तारीख बढ़िया बना हुआ है। तो कुंभ राशि, ये था आपका राशिफल 16 से 22 जनवरी तक का राशिफल। आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.
हेलो मीन राशि, आप सबका स्वागत है आपकी रीडिंग में। मीन राशि आपके लिए 16 जनवरी का जो दिन है ये काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। दो तीन चीज़ें क्लियर कर लीजिए, क्लियरली समझ लें। सबसे पहला तो पॉसिबिलिटी ये हो सकती है कि एक व्यापारिक यात्रा हो जाए इस दिन। इस दिन आप अपने इकोनॉमिकल ग्राउंड्स में और सक्सीड हो जाएं, इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखती है। किसी दूर रहने वाले ऐसे पर्सन से जिसके साथ आपकी आपका इंटरेक्शन काफ़ी लंबे टाइम से पेंडिंग हो गया है, उससे मुलाकात हो या वहाँ से एक गुड न्यूज़ आपको मिल जाए, इसकी भी पॉसिबिलिटी है। इन चीज़ों के अलावा अगर आप फ्यूचर के लिए एक प्लानिंग के तहत काम करते हैं और वो भी प्रोफेशनल प्लान बनाते हैं तो उसमें फ्यूचर में सक्सीड हो, इसकी पॉसिबिलिटी है। ये दिन आपको, अब इस दिन की बात करें, इस दिन आपको तरक्की मिलने की, तरक्की मतलब ग्रोथ मिलने की पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। ग्रोथ मतलब ये प्रमोशन नहीं है, ठीक है, यहाँ प्रमोशन वाला मामला नहीं। ग्रोथ मतलब जैसे जॉब कर रहे हैं तो आपको उसमें ग्रोथ मिलेगी, रिकग्निशन मिल जाए, बॉस अप्रिशिएट कर दें, इस तरह की चीज़ें, या बिजनेस में कुछ बेहतर हो जाए, इस तरह की चीज़ें होने की पॉसिबिलिटी है। अदरवाइज़ आपके लिए दिन बढ़िया है। अगर आप किसी किसी भी काम को हाथ में लेते हैं तो उसमें सफलता प्राप्त होने के संकेत बहुत अच्छे हैं और बाकी चीज़ें भी मुझे ठीक दिख रही हैं। इस दिन किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं है। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में दिन अच्छा है। सत्रह तारीख आपके लिए हाई एंड एनर्जी सोर्स के तरह से होगा, जब आप अपनी इस एनर्जी सोर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं सिचुएशन को मैनेज करने, मैनिपुलेट करने और अपने फेवर में लाने की। लेकिन ओवर कॉन्फिडेंस आपका दुश्मन होगा, तो उससे थोड़ा बचने की ज़रूरत है। कुछ ऐसे मामले जहां पर आपने पास्ट में कुछ डैमेज किया था उसे कंट्रोल करना चाहते हैं या मैनेज करना चाहते हैं तो वो भी इस दिन पॉसिबल है। इन चीज़ों के अलावा ये दिन योजना बनाने, भविष्य की प्लानिंग करने के लिए बहुत अच्छा और सुगम है, तो इस चीज़ पर भी आप काम कर सकते हैं। रिलेशन के लिए दिन बहुत अच्छा है, नए काम को शुरू करने के लिए भी बहुत अच्छा है। एजुकेशन और सोशल इमेज के मामले में भी दिन सपोर्ट कर रहा है। 18 तारीख इकोनॉमिकल या फाइनेंशियल मामलों में थोड़ा सा लॉस दिखाता है, लेकिन ये जो लॉस है ये एक्चुअल नहीं होगा, ठीक है। ये उस तरह का लॉस है जैसे कोई सिचुएशन है जिस सिचुएशन की वजह से आपको लगे कि अब आपका फाइनेंशियल लॉस होगा और अगर आप आज ही वो काम कर दें तो लॉस कवर हो जाएगा, लॉस हो ही जाएगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपने कोई सामान खरीदा है, अब उस सामान की प्राइसिंग डाउन हो गई या उस सामान की वैल्यूएशन थोड़ी कम हो गई, तो ये एक तरह का लॉस है, ठीक है। आपने टीवी खरीदा, बीस हज़ार रुपये का खरीदा, उसके बाद में आपने देखा कि भैया आज तो टीवी के रेट अठारह हज़ार हो गए, तो आपने जोड़ा यार दो हज़ार का नुकसान हो गया, तो ये नुकसान हुआ नहीं है, ये दिख रहा है। आप उस टीवी को अगर आज बेच दें, अगर अठारह हज़ार में बिक जाए पूरे पूरे में, तो फिर दो हज़ार का लॉस हुआ।
तो ये वो लॉस है जो दिखता तो है लेकिन हुआ नहीं है। अब जो दिखता है लेकिन हुआ नहीं है, उस दिखते के लिए आपने आज गलत डिसीजन ले लिया तो एक्चुअल लॉस भी हो जाएगा। उस एक्चुअल को बचाना है। ये वाला मामला जो लोग स्टॉक मार्केट इन्वेस्टमेंट करते हैं अच्छे से समझे होंगे। सौ रुपये का शेयर खरीदे, आज ही गिर पड़ा दस परसेंट, नब्बे रुपये का हो गया, आपका दस हज़ार रुपये नब्बे हज़ार हो गया, सॉरी दस हज़ार रुपये नौ हज़ार हो गया, नब्बे नहीं हो गया। <laughs> तो बेच देंगे तो नौ हज़ार हुआ ना, नहीं तो चुपचाप रखे रहिए फिर वो बढ़ेगा। तो ऐसे ही है, सिचुएशन वापस रिवाइव होंगी और आपके फेवर में मुड़ेंगी और ठीक होंगी। ये हो गया, इसको साइड करते हैं। अगली चीज, कुछ एक ऐसे स्पेसिफिक मामले जहां आप अपने पैसों की वजह से अपने काम को ना कर पाएं, पैसे तो हैं लेकिन वो काम नहीं हो पाए, इसकी पॉसिबिलिटी दिखती है। कुछ ऐसा मामला जो आप दिल से चाहते हैं, बड़ी शिद्दत से चाहते हैं, लेकिन उसको भी नहीं कर पा रहे हैं, इसकी भी पॉसिबिलिटी है। ये सारी पैनिक सिचुएशन सिर्फ एक दिन की है, एक दिन में खत्म हो जाएगी। बिल्कुल 19 तारीख को ये सब खत्म। तो 18 तारीख को पैनिक होकर कोई डिसीजन नहीं लेना है। Relation, education, social image, business, job, property, इन सारे मामलों पर यह दिन 50% पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों सपोर्ट करेगा। 19 तारीख बहुत बढ़िया दिन है, परिवार को लेकर काफ़ी उत्सुक और उत्साहित रहेंगे, पॉजिटिव भी रहेंगे, फैमिली की बड़ी केयर वेयर करेंगे और फैमिली से बहुत प्यार और रिस्पेक्ट भी मिलेगा और आप भी फैमिली को प्यार और रिस्पेक्ट देंगे। इन चीज़ों के अलावा अपने प्रोफेशनल मामलों में आपको सक्सेस मिल जाएगी। आप जिन चीज़ों को या जिन लोगों को अपने एक तरह से फेवर में चाहते थे, सिचुएशन को या किसी पर्सन को, तो वो आपके फेवर में आए, इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखती है। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज तीनों मामलों पर बढ़िया सपोर्ट दे रहा है। 20 तारीख एक मैनिपुलेटिव दिन होगा, लेकिन मैनिपुलेट आप करेंगे दूसरों को, ना कि होंगे। इस दिन आप एक इन्फ्लुएंसर भी होंगे होंगे तो दूसरों को प्रभावित करके अपने पक्ष में मोड़ना आपकी एक कला होगी, इस दिन इसे कर सकते हैं। अपनी हॉबीज को परिवर्तित करने की योग्यता भी इस दिन आप में होगी और शुरुआत अगर आप चाहें तो इस दिन से कर सकते हैं। <clears throat> इस दिन आप अपने बिगड़े हुए काम को बनाने के लिए बिल्कुल क्षमतावान होंगे, आइडियाज आ जाएंगे और उस पर आप काम करके आगे निकल सकते हैं। ये दिन रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज में सपोर्ट करता है, साथ ही साथ ईश्वर की कृपा भी आप पर बनाए रखता है। 21 तारीख ऐसा दिन होगा जब आपकी सोशल इमेज एक नए सिरे से इनबिल्ट होनी शुरू हो जाए और इसे इनबिल्ट होने दीजिए। आपका इंटरफेरेंस आपका इंटरफेरेंस चीज़ों को डिस्ट्रॉय कर देगा। तो इसलिए कुछ मामले कभी-कभी होता है ना कि सिचुएशन अपने आप ठीक हो रही है तो उसे होने दीजिए, छेड़िए मत, छेड़खानी मत करिए। इन चीज़ों के अलावा आप एजुकेशनल मामलों में बहुत सक्सीड हो सकते हैं अगर कोशिश करते हैं कुछ सीखने, कुछ पढ़ने लिखने की।
और इमोशनल होने की, चूँकि आप इमोशनल रहेंगे तो रिलेशनशिप के मामले भी आपके लिए ठीक दिख रहे हैं और रिलेशनशिप में आपको इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, ठीक है। लेकिन आपके अदरवाइज मामले जो रिलेशन से अलग हैं उन मामलों पे दूसरे लोग आपको मैनिपुलेट करने की बढ़िया वाली कोशिश कर सकते हैं और आप मैनिपुलेशन में आएँ इसकी पॉसिबिलिटी भी दिखती है। तो इसलिए लोगों की बातों को सुनकर तुरंत सच मानना नहीं है, याद रखिएगा। ये दिन रिलेशन एजुकेशन में बढ़िया, लेकिन सोशल इमेज में अच्छा नहीं है। अब बात करते हैं 22 तारीख की। 22 तारीख 22 जनवरी ऐसा दिन होगा जब ईश्वर की कृपा आप पर डायरेक्टली बनी होगी। अच्छाई और बुराई में से अच्छाई को चुनिए, सत्य और असत्य में से सत्य को चुनिए, सेल्फिशनेस और सेल्फ सेल्फिशनेस और सेल्फलेस में सेल्फलेस को चुनिए। तो स्वार्थी नहीं रहना इस दिन, परमार्थी रहना है, परोपकार करना है, अच्छा काम करना है। मतलब अब ये नहीं कि लोगों को पकड़ पकड़ कर परोपकार करिए, नॉर्मल रहिए। मन आपका दो तरीके से घूमेगा 22 तारीख को। एक वोलाटाइल रहेगा, पॉजिटिव निगेटिव विचार आते जाते रहेंगे, और एक सीधे डाउनफॉल की ओर होगा। तो ये जरूरी नहीं मीन राशि में हर एक के साथ हो, कुछ लोगों के साथ होगा। अगर मन में वोलाटाइलनेस है तो बस आप अपने काम पर बने रहिए, सिचुएशन खत्म हो जाएगी। और अगर मन में डाउनफॉल आ जाता है किसी भी वजह से, तो उस डाउनफॉल मोमेंट में आपको चाहिए कि कुछ धार्मिक चीज़ों को पढ़ें। हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिए, दुर्गा चालीसा पढ़ लीजिए, शिव पुराण निकालिए उसको पढ़िए, <laughs> व्हाट एवर, कुछ भी। कोई किताब नहीं धार्मिक आपके पास में है, अपने मोबाइल पर <laughs> जिस भाषा को आप समझते हो उस भाषा में गीता पढ़िए, बहुत लाभ मिल जाएगा। मन आपका जो विचलित है, डिस्टर्ब होगा, वो सारा खत्म हो जाएगा, पंद्रह मिनट के अंदर खत्म हो जाएगा। करके देख लीजिएगा। इस दिन आप दूसरों को लेकर बड़े इमोशनल हो जाएंगे और इस वजह से आप कुछ हद तक डाउन और कुछ हद तक मोटिवेट दोनों रहेंगे, साइमल्टेनियसली ये चलता रहेगा। तो थो, थोड़ा सा एक रस्साकशी वाला मामला है, अदरवाइज ये दिन बढ़िया है, कोई नुकसान नहीं दिखता। रिलेशन, एजुकेशन, सोशल इमेज, तीनों मामलों में ये दिन सपोर्ट कर रहा है। तो मीन राशि, चूंकि राशि चक्र की आप आखिरी राशि हैं, तो आपके साथ आज के राशिफल यहीं पर खत्म होते हैं, समाप्त होते हैं। आज की रीडिंग आपको कैसे लगी, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मिलूंगा। Bye bye.